Hello hello hello, one two four one two four. जिंदगी का सफर है ये कैसा सफर, कोई समझ। Hello hello hello, one two four one. Hello students, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बढ़िया, फैमिली में सभी लोग अच्छे से। यहाँ पर मैं भी एकदम मौज में। मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि आप सब लोगों की ज़िंदगी बहुत बढ़िया चल रही है और सब पूरी की पूरी मौज ले रहे हैं और पढ़ाई बहुत अच्छे से चल रही है। एक बार मुझे सब बच्चे ये बता दो कि कितने बच्चे पांच के पांच चैप्टर के क्वेश्चन कर चुके हैं? कितने स्टूडेंट्स पांच के पांच चैप्टर्स के क्वेश्चन कर चुके हैं? जल्दी से जवाब दीजिए। कितने स्टूडेंट हैं जो पांच के पांच चैप्टर के क्वेश्चन कर चुके हैं? गुड इवनिंग जी, गुड इवनिंग। हाँ जी, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। प्रियांशी, भानु, नेहा, भक्ति, पासर, प्र, प्रशांत, विपिन, विशाल, विपुल, माने, प्रभात, पार्श्व, बहुत ही बढ़िया। बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे बच्चे अपने क्वेश्चन तीनों चैप्टर के निपटा चुके हैं। बहुत ही बढ़िया भाई, बहुत ही बढ़िया। मेन चीज यही है कि बच्चे अपने साथ के साथ कंसिस्टेंसी के साथ जो क्वेश्चन यहाँ पे चल रहे हैं उन्हें घर पे जाके करें। अगर घर पे नहीं करेंगे तो बहुत ज़्यादा फायदा नहीं होगा कि यहाँ पर क्वेश्चन हो जाएंगे, वो क्वेश्चन एग्जाम में कैसे बनेंगे जब आप खुद ही क्वेश्चन ट्राई नहीं करोगे एक बार राइटिंग में। सर नवंबर 22 में आपका बूस्टर देखकर कॉस्टिंग में 70 आए थे विशाल, बहुत बढ़िया विशाल। और बच्चों के ठीक है, ठीक है, ठीक है, बहुत बढ़िया। एक बच्चा कह रहा है कि सर प्लीज़ पाँच बजे से ही रखा करिए, कुछ काम आ गया था इसलिए थोड़ा सा लेट हो गए, बाकी पाँच बजे का ही टाइम है। इंटीमेट हम लोग पहले ही कर देते हैं बच्चों को जी। देखिएगा अब आज जो हम लोग चैप्टर करने वाले हैं वो करने वाले हैं एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग। दस नंबर का चैप्टर है, बहुत ही ज्यादा आसान है और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत ही सिंपल चैप्टर, मतलब मैं कहूंगा कि आ, इस ये one of the easiest chapter आपके लिए रहेगा। दस नंबर का क्वेश्चन एग्जाम में आता ही आता है, तो ये ध्यान से करने वाला चैप्टर है पूरी तरीके से, और आप लोग इसको ध्यान से देखेंगे। कैलकुलेटर लेकर आप लोग को बैठना है, बहुत ज़रूरी है, और मैं साथ के साथ क्वेश्चन आपको करवाऊंगा और आपको फायदा इससे मिल जाएगा जी।
CA INTER COSTING के बूस्टर बैच के बारे में पहले थोड़ी सी चीजें मैं बता देता हूं कि क्या चीज है। देखिए, CA INTER COSTING booster batch नवंबर 2023 के लिए है। यहां पर हम material, labour, overhead, cost sheet, job and batch कर चुके हैं और आज हम एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग करने वाले हैं। एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग एक बहुत छोटा सा चैप्टर है, बहुत ही ज्यादा आसान है, इसमें साथ में बने रहना है, मजा आने वाला है बहुत ज्यादा और 10 मार्क्स इसमें आपके कंफर्म आ जाते हैं। बूस्टर बैच बेसिकली रहता क्या है, नोट्स कहां से मिलते हैं? तो बूस्टर बैच बेसिकली एक रिवीजन बैच है और ये इंडिया का बेस्ट रिवीजन यूट्यूब पर होता है। इससे बेहतर यूट्यूब पर कोई भी रिवीजन कॉस्टिंग या एफएम का आपको अवेलेबल नहीं होगा। 17 से स्टार्ट हुआ है और 26 तक चलेगा। अप्रोक्स 10 लेक्चर्स हैं इसमें और 136 क्वेश्चन हमने ढूंढ के निकाले हैं जिनको हम बीबीक्यू बोलते हैं। बीबीक्यू यानी booster batch question. Speed medium रहेगी, टाइमिंग 5 टू 8 रहती है जनरल, कंसेप्ट 100% होगा इसके अंदर। S M, R T P, M T P, P Y Q, practice manual के जो स्मार्ट क्वेश्चन है, ICAI study mat, R T P, M T P, P Y Q या फिर प्रैक्टिस मैनुअल से ही पूछ सकता है, तो वहां के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो स्मार्ट क्वेश्चन है, वो हम यहाँ पर कवर करते हैं। नोट्स का आप प्रिंट आउट ले लेंगे। नोट्स कहाँ से मिलेंगे? नोट्स बड़ा सिंपल है, टेलीग्राम चैनल पे आप जाएंगे तो वहां पर CA नमित अरोरा या नमित अरोरा क्लासेज लिख दीजिएगा और वहां पर आप देखेंगे तो पिन करा हुआ है, पिन मैसेज में, तो पिन को आप क्लिक करेंगे तो आपके पास नोट्स वहां पर अवेलेबल हो जाएंगे। ये नोट्स प्रिंटेबल हैं, आप इनको प्रिंट करवा सकते हैं और प्रिंट करवाना भी है। बाकी जब क्लास चल रही है तो आप रफ नोट, वो कैलकुलेटर, पेन और पानी लेकर बैठेंगे। जो भी क्वेश्चन यहाँ पर करवाए जाएंगे वो सारे के सारे क्वेश्चन आपको क्लास के बाद अपने आप से भी सोल्व करने होते हैं। ठीक है जी, तो हम लोग यहाँ पर स्टार्ट कर रहे हैं एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग और मैं आप लोग का जो चैट है वो चैट को मैं बंद कर रहा हूं। ठीक है, ओके, चैट को हम लोग बॉक्स में बंद कर रहे हैं और चैट हम स्टार्ट करेंगे तब जब हमारे को कोई डाउट वगैरह या कोई चीज पूछनी होगी। ओके, अब हमारे पास ये चैट यहां से हो गई लाइव चैट बंद, डन। हाँ जी, activity based costing. Activity based costing क्या है? जो ओवरहेड हमारा चैप्टर था ये उसी की रिकवरी करने का सिर्फ एक तरीका है। देखिए, हमारे पास जो ओवरहेड्स रहते हैं, इनडायरेक्ट कॉस्ट रहती है, ये हमारे पास है फैक्ट्री। ठीक है, इस फैक्ट्री के अंदर हमारे पास department P one, department P two, department P three, मान लीजिए तीन डिपार्टमेंट हैं, फिर S one, S two, S three हैं। तो S one, S two, S three के खर्चे P one, P two, P three पे चले जाते हैं। फिर P one, P two, P three अपना अपना रिकवरी रेट निकालते हैं। तो हमारे पास जो ओवरहेड्स हैं उसको रिकवर करने का एक तरीका है ट्रेडिशनल, या इसको हम बोलते हैं कन्वेंशनल, या फिर हम इसको बोलते हैं एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग मेथड। तो ट्रेडिशनल तरीका, कन्वेंशनल तरीका या एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग मेथड। तो एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग मेथड के अंदर आप फैक्ट्री ओवरहेड को दो तरीके से रिकवर कर सकते हैं। एक डिपार्टमेंट वाइज, तो आप डिपार्टमेंट वाइज रिकवरी रेट निकाल सकते हैं। जैसे इसके ओवरहेड को आपने लेबर आवर से डिवाइड किया, इसे मशीन आवर से डिवाइड किया, इसे मान लो लेबर आवर से डिवाइड किया है, इसका रिकवरी रेट आ गया रुपीज टेन पर लेबर आवर, इसका आ गया रुपीज ट्वेंटी फाइव पर मशीन आवर, और इसका आ गया रुपीज सेवन पर लेबर आवर। तो ये आपने रेट निकाल लिया एक डिपार्टमेंट वाइज एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग से। दूसरा तरीका इसमें रहता है कि आप एक सिंगल रेट निकाल दें, जिस सिंगल रेट को हम लोग ब्लैंकेट रेट भी बोलते हैं। ब्लैंकेट रेट में क्या किया जाता है, इन डिपार्टमेंट्स के अलग-अलग रेट नहीं निकाले जाते, बल्कि पूरी फैक्ट्री का एक रेट निकाल दिया जाता है नंबर ऑफ यूनिट के बेसिस पर, और हमारे पास आ जाता है जैसे पूरी फैक्ट्री का ओवरहेड जोड़ा, नंबर ऑफ यूनिट से डिवाइड किया, जैसे आ गया rupees five per unit overhead है, बात खत्म। उसमें डिपार्टमेंट्स में भी हमें जाना नहीं पड़ता। तो हमारे पास जो एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग मेथड है उसमें आप डिपार्टमेंट वाइज निकाल सकते हैं या आप सिंगल रेट निकाल सकते हैं, ब्लैंकेट रेट निकाल सकते हैं। अब इसी के अंदर इसकी मॉडर्न टेक्निक आई। मॉडर्न टेक्निक हमारे पास है इसकी। मॉडर्न टेक्निक कहती है कि जैसे आपके पास ये फैक्ट्री है, ठीक है जी, मॉडर्न टेक्निक, मॉडर्न टेक्निक कहती है कि जैसे आपके पास फैक्ट्री है, आप यहाँ पर अलग-अलग एक्टिविटीज को रिकॉग्नाइज करिए कि कौन-कौन सी एक्टिविटी हैं जिनसे आपका मटेरियल होकर जाता है। जैसे किसी डिपार्टमेंट में पैकिंग का काम है तो पैकिंग का काम एक एक्टिविटी हो जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम डिपार्टमेंट्स नहीं देखेंगे बल्कि हम एक्टिविटी ढूंढेंगे कि हमारे यहाँ पर बिजनेस में क्या-क्या एक्टिविटी हो रही है। तो पैकिंग का काम हो रहा है, इंस्पेक्शन का काम हो रहा है, और आपके पास में, अ, सेटअप हो रहा है। तो अलग-अलग चीजें, जो भी एक्टिविटी आपको नजर आती है और जिसके ऊपर खर्चा होता हो, तो एक्टिविटीज को रिकॉग्नाइज करिए। जैसे activity one, activity two, activity three, activity four, activity five, मान लीजिए पाँच एक्टिविटी अलग-अलग हो रही हैं फैक्ट्री के अंदर। अब क्या करिए, जैसे आपने सबसे पहले एक्टिविटीज को रिकॉग्नाइज कर लिया, अब इन एक्टिविटी के ऊपर जो खर्चा हो रहा है उस खर्चे को जोड़िए। तो जैसे पैकिंग एक एक्टिविटी है तो उसमें पैकिंग मटेरियल लग रहा होगा, पैकिंग का स्टाफ होगा, पैकिंग की मशीनें होंगी, उनका डेप्रिसिएशन लग रहा होगा, वो सारा खर्चा जोड़कर एक्टिविटी वन में डाल दीजिए। उसके बाद हम इंस्पेक्शन कर रहे हैं तो इंस्पेक्शन से रिलेटेड जितना भी खर्चा है वो एक्टिविटी टू में डाल दीजिए। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, एक्टिविटीज को रिकॉग्नाइज करेंगे कि क्या-क्या एक्टिविटी है, उसके बाद में इनके खर्चों को जोड़ेंगे कि आखिर इनसे रिलेटेड खर्चा कितना है। उस खर्चे को जोड़ने को बोला जाता है कॉस्ट पूल।
तो सबसे पहले एक्टिविटीज को रिकॉग्नाइज करिए कि आखिर एक्टिविटी है क्या क्या। उसके बाद में इनकी कॉस्ट कितनी है वो जोड़िए, जिसे हम कहते हैं कॉस्ट पूल। कि भाई एक्टिविटी वन के ऊपर ना हमारे दो लाख रुपए खर्च हुए हैं, एक्टिविटी टू पे एक लाख, इस पर पचास हजार, इस पर वन पॉइंट फाइव लाख और इस पर फिफ्टी थाउजेंड हुए हैं। ठीक है जी, तो इस तरीके से आप खर्चों को जोड़ लीजिए कि भाई किस किस एक्टिविटी पे कितना खर्चा हुआ, इसे कहते हैं कॉस्ट पूल। इसके बाद में जब आपने इनकी खर्चा जोड़ लिया, फिर आप ढूंढेंगे कॉस्ट ड्राइवर। कॉस्ट ड्राइवर का मतलब कि किस तरीके से इन खर्चों को रिकवर करना चाहिए। तो ये रिकवरी बेस है आपका, रिकवरी बेस। तो कॉस्ट ड्राइवर ढूंढ लीजिए, जैसे labour hour, machine hour, inspection के लिए हो सकता है नंबर ऑफ यूनिट्स आपके पास में, और कोई एक्टिविटी है जैसे मान लीजिए कैंटीन चला रहे हैं तो नंबर ऑफ मील्स, इस तरीके से आप उसका कॉस्ट ड्राइवर ढूंढ लीजिए। बस अब आप कॉस्ट ड्राइवर ढूंढने के बाद निकाल देंगे recovery rate per activity, recovery rate per activity. तो हर एक्टिविटी का रिकवरी रेट आ जाएगा। बस उसके बाद में खर्चों को रिकवर कर लीजिए on the basis of recovery rate calculated in point number four. तो ये मॉडर्न टेक्निक है, इसे हम लोग बोलते हैं एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग। तो बेसिकली एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग कुछ भी नहीं है, ओवरहेड को एब्जॉर्प्शन के बेसिस पे रिकवर ना करने की जगह डिपार्टमेंट वाइज और फैक्ट्री वाइज सिंगल रेट और डिपार्टमेंट वाइज रेट आप हर एक्टिविटी के हिसाब से रिकवरी निकालेंगे। इसी को बोला गया है एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग। इससे आसान चैप्टर नहीं हो सकता, ये बहुत ही सिंपल चैप्टर है। अब यहां पर देखिए हमारे पास activity based costing, traditional technique, absorption costing technique, modern technique, activity based. Traditional technique में सिंगल या ब्लैंकेट रेट निकाल सकते हैं और डिपार्टमेंट वाइज भी निकाल सकते हैं। सिंगल में तो पूरी पूरी फैक्ट्री का एक रेट, डिपार्टमेंट वाइज अलग अलग डिपार्टमेंट के रेट निकाल लो। एक्टिविटी बेस्ड कॉस्ट कहती है कि अलग अलग एक्टिविटी को रिकॉग्नाइज करो और उनकी रिकवरी रेट को कैलकुलेट करो। तो एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग में हम लोग, activity based costing is an accounting methodology that assign cost to activities rather than product और सर्विस। तो हम प्रोडक्ट और सर्विस की जगह एक्टिविटी के बेसिस पे खर्चों को असाइन करते हैं कि इतनी एक्टिविटी यूज कर रहे हो तो आपका खर्चा इतना हो जाएगा, जितनी ज्यादा एक्टिविटी यूज करोगे उतना ज्यादा आपका खर्चा रिकॉर्ड किया जाएगा। इस टेक्निक के अंदर this enable resources and overhead cost to be more accurately assign to product और सर्विसेज। तो ये ज्यादा एक्यूरेटली असाइन कर पाता है। वो कैसे? जैसे मान लो एक डिपार्टमेंट है पी वन, उस पी वन डिपार्टमेंट के अंदर दो एक्टिविटी चल रही हैं, पी वन डिपार्टमेंट, इसके अंदर दो अलग-अलग, इस डिपार्टमेंट में दो एक्टिविटी हैं, एक्टिविटी वन और एक्टिविटी टू। अब एक प्रोडक्ट आया एक्स, उस एक्स ने दोनों एक्टिविटीज को यूज किया और आगे चला गया। अब मान लीजिए आप एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग मेथड लगा रहे हैं, यहाँ का रेट है rupees ten per labour hour absorption costing method से, तो एक्स एक घंटा रहा है तो दस रुपए उसके ऊपर चार्ज हो जाएंगे। अब वाई आया, वाई ने सिर्फ एक्टिविटी वन का इस्तेमाल किया है, एक्टिविटी टू का इस्तेमाल किया ही नहीं, तब भी वाई के लिए भी rate rupees ten per labour hour रहेगा, क्योंकि इस डिपार्टमेंट में जो भी जाएगा हम उससे दस रुपए पर लेबर आवर लेंगे। ये हमारा एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग मेथड कहता है। एक्टिविटी बेस्ड क्या कहता है? एक्टिविटी कहता है कि नहीं, डिपार्टमेंट को मत देखो, एक्टिविटीज को देखो। एक्स ने दो एक्टिविटी यूज करी है तो दोनों के पैसे देने पड़ेंगे, वाई ने सिर्फ एक एक्टिविटी यूज की है तो उसे सिर्फ एक एक्टिविटी का पैसा ही देना पड़ेगा। तो ये मॉडर्न टेक्निक है, ज्यादा एक्यूरेट आपको आंसर देती है, ओवरहेड रिकॉग्नाइज करने का मॉडर्न तरीका है। ठीक है, इसके अंदर हमें क्या-क्या चीजें देखनी होंगी। सबसे पहली चीज, आखिर एक्टिविटी क्या होती है। एक्टिविटी का मतलब है कोई भी इवेंट जिस पर कॉस्ट लगती हो उसे रिकॉग्नाइज कर लीजिए। ठीक है जी। इसके बाद में जैसे हमारे पास एग्जांपल में पैकिंग, फॉरवर्डिंग, इंस्पेक्शन, टेस्ट करना, ये सब चीजें एक्टिविटी हैं, क्योंकि इन सब चीजों पे खर्चा होता है। इसके बाद में कॉस्ट पूल। कॉस्ट पूल बड़ा सिंपल सा है कि आप इन एक्टिविटी से रिलेटेड जो खर्चा है उसको इकट्ठा कर लीजिए कि भाई इन एक्टिविटी के ऊपर कितना खर्चा हो रहा है। ओके जी। इसके बाद में यहाँ पर एग्जाम्पल में लिख दिया group of various cost item related to packing and forwarding. जैसे कि पैकिंग एंड फॉरवर्डिंग एक एक्टिविटी है तो उससे रिलेटेड जितने भी खर्चे हैं उनको हम जोड़ लेंगे। इसके बाद में हमारे पास कॉस्ट ड्राइवर आता है। कॉस्ट ड्राइवर दो तरीके के होते हैं, एक होता है रिसोर्स कॉस्ट ड्राइवर, इसके बारे में जनरली आपने पढ़ा नहीं होगा। रिसोर्स कॉस्ट ड्राइवर ये बताता है कि जो एक्टिविटी का कॉस्ट पूल है उस पर खर्चे कैसे बटेंगे, तो ये पढ़ने में नहीं मिलता, हमें पढ़ने के लिए मिलता है activity cost driver. Activity cost driver है रिकवरी बेस के किस बेसिस पर हम एक्टिविटी के खर्चों को रिकवर करेंगे। ठीक है, इसके बाद में कॉस्ट ऑब्जेक्ट। कॉस्ट ऑब्जेक्ट का मतलब है किस चीज की कॉस्ट निकाल रहे हैं, तो जैसे प्रोडक्ट एक्स की कॉस्ट निकाल रहे हैं तो उसकी प्राइम कॉस्ट लीजिए, ओवरहेड को एक्टिविटी बेस्ड पे रिकवर करिए और काम खत्म हो जाएगा। स्टेजेस क्या क्या रही एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग के अंदर? सबसे पहले आइडेंटिफाई करिए डिफरेंट एक्टिविटीज, फिर उसके बाद में उनके जो ओवरहेड हैं वो लिंक करिए, यानी कि कॉस्ट पूल। इसके बाद में एक्टिविटी के कॉस्ट ड्राइवर्स क्या हैं वो देखिए, फिर आपको एक्टिविटी कॉस्ट ड्राइवर का रेट निकालना है कि एक एक्टिविटी का रिकवरी रेट क्या रहेगा, और उसके बाद में ओवरहेड को रिकवर करना है। तो आपको प्रैक्टिकली CA INTER में क्या करने के लिए मिलेगा, CA INTER में ना तो आपको एक्टिविटीज आइडेंटिफाई करनी है, ना आपको ओवरहेड को रिलेट करना है। क्वेश्चन खुद बताएगा कौन सी एक्टिविटी है, कौन से ओवरहेड है। एक्टिविटी कॉस्ट ड्राइवर आपको दिए जाएँगे, कई बार सीधा लिख देगा, कई बार पहचानने होंगे। इसके बाद में एक्टिविटी कॉस्ट ड्राइवर रेट आपको निकालना पड़ेगा, कई क्वेश्चन में निकला हुआ भी देगा, और फिर आपको ओवरहेड को रिकवर करना है। यानी आपको सिर्फ कॉस्ट ड्राइवर का रेट निकालना है और खर्चों को रिकवर करना है। इसके अलावा इस चैप्टर में आपको कुछ नहीं करना होता। बहुत ही सिंपल चैप्टर है, बहुत आसान है और आराम से इसके क्वेश्चंस को देखिएगा, आपको मजा आ जाएगा और एक ही बार में पूरा चैप्टर आपको क्लियर भी हो जाएगा। देखिएगा, अगर हम बात करें एक्टिविटी बेस्ड मेथड में क्या होगा, मटेरियल लेबर एक्सपेंस लेकर प्राइम कॉस्ट पर आ गए। अब जब ओवरहेड रिकवर करने हैं तो अलग-अलग एक्टिविटी का जो जो रिकवरी रेट होगा उससे आ जाएँगे, फिर टोटल कॉस्ट आ जाएगी, नंबर ऑफ यूनिट से डिवाइड करिए, कॉस्ट पर यूनिट आ जाएगी। एक हमारे पास रहता है कॉस्ट ड्राइवर रेट कैसे निकालें, तो पहले जो एक्टिविटीज है उनका नाम लिख लीजिए, 1 2 3, उनकी अमाउंट लिख लीजिए। उसके बाद में जो भी कॉस्ट ड्राइवर है उसका नाम लिख लीजिए, उसकी अमाउंट लिख लीजिए। अब जैसे मान लीजिए हमारी एक्टिविटी का खर्चा है 10 लाख रुपए और उसका बेस है मटेरियल ऑर्डर, मटेरियल ऑर्डर है 10,000, तो हमारे पास कॉस्ट ड्राइवर रेट या एक्टिविटी रेट निकल आएगा रुपीज हंड्रेड पर ऑर्डर, सिंपल बिल्कुल। तो ओवरहेड डिवाइडेड बाई ओवरहेड का बेस रिकवरी रेट निकल कर आ जाएगा। यहाँ पर एक्टिविटी पे कितना खर्च हुआ है और उसका कॉस्ट ड्राइवर की वॉल्यूम क्या है डिवाइड करिए और आपके पास आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब हम लोग को देखने हैं यहाँ से question. Question activity based costing के बहुत ही सिंपल हैं, कैलकुलेटर लेके बैठ जाइए सभी और आराम से देखिएगा। ये ना अंडरस्टैंडिंग वाला चैप्टर है, बहुत ही आराम से आपको समझ में आ जाएगा। अंडरस्टैंडिंग वाला चैप्टर है, बहुत ध्यान से देखिएगा आराम से बिल्कुल जी। G 2020 limited is a manufacturer of a range of goods. The cost structure of its different product is as given below. Direct material per unit 50 40 40 ABC का मटेरियल कॉस्ट पर यूनिट दे दी। Labour cost per unit 30 40 50 bracket में दे दिया रुपीज 10 पर आवर। ओके, अगर हमें लेबर आवर्स निकालने की जरूरत पड़े तो यहाँ पर हुए 3 आवर्स, क्योंकि एक घंटे के 10 रुपए हैं तो 3 आवर्स के 30 हो गए, यहाँ हो गए 4 आवर्स और यहाँ हो गए 5 आवर्स, अगर जरूरत पड़ी तो। तो मटेरियल कॉस्ट भी आ गई, लेबर कॉस्ट भी आ गई। Production overhead 30 40 50, total cost per unit हमारे पास आ गई और कितनी यूनिट्स हमने बनाए हैं ये भी दे दिया।
G 2020 limited was absorbing overheads on the basis of direct labour hours. तो ये पहले जो ओवरहेड रिकवर कर रहे थे वो डायरेक्ट लेबर आवर्स के बेसिस पर कर रहे थे, तो इनका recovery rate direct labour hours था, ठीक है। A newly appointed management accounting has suggested, accountant has suggested that the company should introduce ABC system and has identified cost driver and cost pool as below. तो कॉस्ट ड्राइवर खुद ढूंढ के बताएगा, कॉस्ट पूल खुद बताएगा, सारी एक्टिविटी सब कुछ खुद बताएगा। इन्होंने चार एक्टिविटीज ढूंढ ली कि हमारे पास स्टोर रिसीविंग है, इंस्पेक्शन है, डिस्पैच है और मशीन सेटअप है। इसके बाद में जो इनके कॉस्ट ड्राइवर हैं वो purchase requisition, number of production run, order executed और नंबर ऑफ सेटअप है। और उसके साथ में एसोसिएटेड कॉस्ट को खुद ही निकाल कर बता दिया कि इतने इतने हमारे ओवरहेड हैं, ठीक है। इसके बाद में क्वेश्चन ने आपको बताया कि हमारे पास परचेज रिक्विजिशन की बात की जा रही है, तो परचेज रिक्विजिशन कितने हैं वो यहाँ पर हमने मेंशन कर दिया, 300, 450 और 500 एबीसी के अंदर। इसके बाद में नंबर ऑफ प्रोडक्शन रन हमने यहाँ पर दिखा दिया आपको, नंबर ऑफ ऑर्डर एग्जीक्यूटेड यहाँ दिखा दिया और नंबर ऑफ सेटअप यहाँ दिखा दिया। तो यानी हमारे पास कॉस्ट भी है, जैसे मान लीजिए स्टोर रिसीविंग 2,96,000 है, किस बेसिस पर रिकवर करना है? परचेज रिक्विजिशन पर। परचेज रिक्विजिशन कितना है? 300, 450 प्लस 500, 1250 है। तो 1250 परचेज रिक्विजिशंस के ऊपर 2,96,000 खर्च हुए हैं, तो एक रिक्विजिशन के 236.8 हो गए पर रिक्विजिशन। ये हमारे पास रिकवरी रेट निकल आया। ऐसे ही 8,94,000 को प्रोडक्शन रन के टोटल से डिवाइड करेंगे, number of order executed dispatch के काम आएँगे, मशीन सेटअप को नंबर ऑफ सेटअप से डिवाइड करेंगे, आपके पास रिकवरी रेट निकल कर आ जाएँगे। You are required to calculate activity based production cost of all the three product. Question आपसे एग्जाम में कभी भी पूछता है एक्टिविटी बेस्ड वाले क्वेश्चन में कि तीनों प्रोडक्ट की कॉस्ट निकाल के बताइए, तो आप हमेशा टोटल और पर यूनिट दोनों में आंसर देके आएँगे। तो जैसे पहले टोटल निकाल लिया, लास्ट में पर यूनिट निकाल दो, अगर पर यूनिट निकाला है तो लास्ट में टोटल। अब इन्होंने यहाँ पर आपसे कॉस्ट ड्राइवर रेट निकालने के लिए बोला नहीं है, इस क्वेश्चन में कहीं ये नहीं बोला गया कि कॉस्ट ड्राइवर का रेट निकालो, आपसे सिर्फ कहा गया है कि एक्टिविटी बेस्ड कॉस्ट निकालो, ठीक है, कॉस्ट ड्राइवर कैलकुलेट करने के लिए नहीं कहा गया। इसमें बड़ा एक अच्छा पॉइंट है, ये पहले CA final में चैप्टर हुआ करता था, तो इसके ना प्रेजेंटेशन के दो तरीके होते हैं, वो दोनों तरीके आपको समझने होंगे। हो सकता है कि आप एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग में बहुत ज्यादा मेहनत कर रहे हो, जबकि इसमें खर्चा बांटना बहुत ज्यादा सिंपल है। कैसे बटेगा, मेरी बात को ध्यान से सुनना, कैलकुलेटर लेके बैठ जाना, ठीक है। अब जरा देखिए इसके अंदर एक्टिविटी बेस्ड निकालना है। सबसे पहले क्या करिए, नंबर ऑफ यूनिट्स दी हुई हैं, उन्हें ले लीजिए। मटेरियल कॉस्ट पर यूनिट आपके पास है, लेबर कॉस्ट पर यूनिट आपके पास है, 50 40 40 30 40 50। तो ये हमारे पास 50 40 40 30 40 50 आ गया, ये यूनिट आ गई। हमने मटेरियल और लेबर ले लिए, प्राइम कॉस्ट आ गई इसकी। अब हमें प्रोडक्शन ओवरहेड बांटने हैं एक्टिविटी के बेसिस पर। तो बच्चे क्या करते हैं, पहले एक्टिविटी रेट का वर्किंग नोट बना लेते हैं, उसमें स्टोर, रिसीविंग, इंस्पेक्शन, डिस्पैच और मशीन सेटअप आ गया। उसके बाद इनके कॉस्ट ड्राइवर का नाम लिखा, उनकी वॉल्यूम लिखी और रेट निकल कर आ गया। तो जैसे पहले वाले का आ गया 236.8, तो आपने क्या करा, टू लाख नाइन्टी सिक्स को उठाया, यहाँ 1250 का टोटल किया, आपने 296,000 को 1250 से डिवाइड किया, आपके पास आया 236.8। अब ए का कितना है, ए का निकालना है तो मल्टीप्लाई बाई 300, बी का कितना है मल्टीप्लाई बाई 450 और सी का कितना है मल्टीप्लाई बाई 500। तो 300, 450 और 500 से आपने इसको मल्टीप्लाई कर दिया। ऐसे ही इसके बाद में इंस्पेक्शन, डिस्पैच और मशीन सेटअप आ गया। ठीक है, इसका एक आसान तरीका होता है और उस पर नंबर पूरे मिलते हैं, लेकिन इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपको यह देखना होगा कि क्वेश्चन ने कॉस्ट ड्राइवर रेट रिक्वायरमेंट में मांगा है या नहीं मांगा है। तो यहां पर अगर हम देखें तो कहा है कि एक्टिविटी बेस्ड प्रोडक्शन कॉस्ट निकालो, कॉस्ट ड्राइवर रेट हमें निकालने के लिए नहीं कहा। अगर आपसे कॉस्ट ड्राइवर रेट निकालने के लिए नहीं कहा गया है तो इसका बहुत आसान तरीका है, वो क्या है, जैसे सबसे पहला खर्चा है स्टोर रिसीविंग 296, 2,96,000, परचेज रिक्विजिशन के बेसिस पे बांटना है। तो आप क्या करिए, स्टोर रिसीविंग और उसके आगे सिंपली 2,96,000 है, इस 2,96,000 को जो उसका कॉस्ट ड्राइवर है उसके रेशो में बांट दीजिए। तो परचेज रिक्विजिशन का है आपके पास 300, 450 और 500, तो आप इसको 300, 450, 500 के रेशो में बांट दीजिए। आपको ना तो ये वर्किंग नोट बनाना पड़ेगा और ना ही आपको कैलकुलेशन अलग-अलग दिखानी पड़ेगी। रेशो में बांट दीजिए, पूरे नंबर मिल जाएंगे। रेशो में तब बांट सकते हैं जब आप टोटल कॉस्ट निकाल रहे हो, पर यूनिट कॉस्ट अगर निकाल रहे हैं तो नहीं होगा। ये काम कैसे करता है, ये काम करता है सिर्फ टोटल के ऊपर कि आप टोटल खर्चा ले रहे हो। तो 296 पूरा उठाकर सीधा बट गया जी रेशो में। आप बांट के देखिए कितना आ रहा है। आ, ये हो गया 300 और 1250 हो गया ना, 296 डिवाइड बाई 1250 मल्टीप्लाई बाई 300। पहले का आ गया 71040, दूसरे का आ गया 106560 और तीसरे का आ गया आपके पास 118400। तो तीनों का आ गया। बिल्कुल सिंपल तरीका है। अब जरा आप लोग मुझे बताइए, इंस्पेक्शन के खर्चा, इंस्पेक्शन का खर्चा 894 है, इसे कैसे बांटूं? 894 लीजिए, नंबर ऑफ प्रोडक्शन रन का रेशो उठा लीजिए, 750, 1050 और 1200 के रेशो में बांट दीजिए। तो 8,94,000 इन रेशो है आपके पास seven fifty, thousand fifty, twelve hundred. ये हमारे पास आ गया seven fifty, thousand fifty, twelve hundred, three thousand, eight lakh ninety four thousand divide by three thousand multiply seven fifty. पहले का आ गया two twenty three five hundred, दूसरे का आ गया two three nineteen, three twelve nine hundred और लास्ट वाले का आ गया three fifty seven six hundred, तीनों का आ गया। ऐसे ही डिस्पैच का खर्चा टू लैख टेन थाउजेंड को one eighty is to two seventy is to three hundred के रेशो में और मशीन सेटअप के बारह लाख रुपए को थ्री सिक्सटी, थ्री नाइनटी और फोर फिफ्टी के रेशो में बांट दीजिए, आपकी टोटल प्रोडक्शन कॉस्ट आ जाएगी। टोटल प्रोडक्शन कॉस्ट को आप नंबर ऑफ यूनिट से डिवाइड करेंगे तो कॉस्ट पर यूनिट आपके पास निकल कर आ जाएगा। ये बिल्कुल आसान तरीका होता है, इसमें नीचे वाला वर्किंग नोट आपको बनाना नहीं पड़ेगा। सीधे रेशो में बांटो तो क्वेश्चन करने का टाइम बहुत कम हो जाएगा, पूरे नंबर मिलेंगे, पूरे नंबर, कोई एक भी नंबर नहीं कटेगा इसके अंदर आपका। अच्छा, अगर लंबे तरीके से करना चाहते हैं तो फिर यही है कि पहले एक्टिविटी रेट निकालो फिर बांटो। इसके अलावा ध्यान रखना है कि ये काम कब करेगा ये रेशो में बांटने वाला। पहली चीज, जब आप स्टेटमेंट को टोटल के बेसिस पर बनाएं, टोटल कॉस्ट कैलकुलेट कर रहे हो तब काम कर पाएगा, क्योंकि पूरा खर्चा रेशो में बांटना होगा, पर यूनिट पे काम नहीं कर पाएगा ये। पर यूनिट के लिए आपको कॉस्ट ड्राइवर रेट निकालना पड़ेगा तभी जा पाएंगे। अच्छा, दूसरी चीज, क्वेश्चन ने आपसे कॉस्ट ड्राइवर रेट निकलवाना नहीं है, यानी कॉस्ट, उस क्वेश्चन ने कहा ही नहीं कॉस्ट ड्राइवर रेट निकालो। कुछ क्वेश्चन ऐसे आएंगे जो कह, पहले ही कह देता है कि कैलकुलेट कॉस्ट ड्राइवर रेट। अगर क्वेश्चन ने कह दिया कैलकुलेट कॉस्ट ड्राइवर रेट, फिर आपको ये कॉस्ट ड्राइवर रेट निकालकर दिखाना ही दिखाना पड़ेगा। क्लियर है बिल्कुल? इसमें कोई डाउट है तो बता दीजिए, तभी फिर इसके आगे बढ़ूंगा, क्योंकि मेन पॉइंट यही है। बच्चों के लिए पूरा का पूरा चैप्टर आसान बनाना बहुत सिंपल है। आप लोगों को क्लियर है ये बात मैं क्या बता रहा हूं बेसिकली? हम्म, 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 हम्म। हाँ जी, क्लियर है, ठीक है, डन। बच्चा पूछ रहा है मार्क्स तो नहीं कटेंगे ना? बिल्कुल नहीं कटेंगे, पूरे नंबर है। और टाइम भी बहुत ही, टाइम भी बहुत ही कम लगेगा। एक बच्चा कह रहा है कि सर एबीसी भी ओवरहेड का ही हिस्सा है। बिल्कुल, ओवरहेड को बांटने का एक तरीका ही एबीसी है बस, और कुछ है ही नहीं इसके अंदर। ठीक है, अब इसके बाद में हम लोग के पास आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन देखते हैं। डिसेबल कर रहा हूं मैं चार्ट। अब मजा आने वाला है क्योंकि आप लोगों को अब चीज क्लियर हो गई कि अच्छा इस तरह से आ, हम कर सकते हैं। आ जाइए अब आगे क्वेश्चन पढ़ते हैं। देखिएगा बीबीक्यू 46 जो 45 क्वेश्चन था उसके अंदर हमें खर्चे दिए हुए थे कि भाई ओवरहेड इतने इतने हैं, ये ओवरहेड दिए हुए थे। अब जो हमारे पास बीबीक्यू 46 है इसके अंदर ओवरहेड दिए हुए नहीं है, बल्कि ओवरहेड इसमें हमें खुद निकालने हैं। Star Limited manufacture three product using the same production method. A conventional product costing system is being used currently. Conventional यानी हमारी एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग वाला तरीका अभी चल रहा है। Okay, it being used currently. Detail of the three products for a typical period are AX, BX, CX. Direct labor hour per unit 1 hour, 0.9 hour, 1.5 hour. Time दे दिया। Machine hour per unit 2, 1.5, 2.5. Direct material per unit 35, 25 और 45। नंबर ऑफ यूनिट 7500, 12,500, 25,000। ये डेटा दिया है। Direct labour cost rupees 20 per hour, तो यहां पर लेबर आवर तो दिया हुआ है 20 रुपीज पर आवर है, तो लेबर कॉस्ट कितनी हो गई, 20 रुपए, 18 रुपए, 30 रुपए। तो हमारे पास material cost per unit 35, 25, 45 हो गई, लेबर कॉस्ट पर यूनिट 20, 18 और 30 हो गई। ठीक है, इसके बाद कह रहे हैं production overhead are absorb on the basis of machine hours. Machine hours के बेसिस पर हम ओवरहेड को रिकवर कर रहे हैं। ओवरहेड का recovery rate 30 rupees per machine hour है, एक घंटे का 30 रुपए हमारा रिकवरी रेट है। ठीक है, तो अब मुझे ये बताइए कि आपके मशीन आवर्स हैं कितने टोटल? 2 आवर्स 7500 यूनिट हैं, तो 7500 यूनिट 2 घंटे, 15,000 आवर्स तो हो गए यहां पर ए एक्स पर, प्लस बी एक्स की बात करें तो 12,500 1.5 आवर, ये हमारे पास हो गया 18,750। और अगर हम बात करते हैं सी एक्स की तो 25,000 यूनिट और 2.5 घंटा है, 25,000 और 2.5 घंटा ये हो गया 62,500। तो 62,500, 18,750 और 15,000 आपके पास 96,250 मशीन आवर्स टोटल निकल कर आ गए। टोटल मशीन आवर्स हो गए 96,250। 2 hour 7500 unit, 1.5 hour 12,500 unit और 2.5 आवर 25,000 यूनिट। रिकवरी रेट 30 रुपए है एक घंटे का। तो मुझे बताइए ओवरहेड कितने रहे होंगे? 96,250 मल्टीप्लाई बाई 30 रुपीज, हर घंटे के 30 रुपए हैं।
तो ओवरहेड रहे होंगे twenty eight lakh eighty seven thousand five hundred. तो हमारे पास twenty eight lakh eighty seven thousand five hundred के ओवरहेड्स आपके निकल कर आ गए। तो इसमें सबसे पहले तो हमें ओवरहेड्स निकालने कि आखिर ओवरहेड्स कितने हैं। निकल गए जी ओवरहेड्स। अब क्वेश्चन कह रहा है management is considering using activity based costing system to ascertain the cost of product. Further analyse show the so that the production overhead can be divided as follow. कह रहे हैं प्रोडक्शन ओवरहेड हम ऐसे बांट सकते हैं, cost relating to setup, relating to machine, retail, relating to material handling और रिलेटिंग टू इंस्पेक्शन। चार एक्टिविटी हो गई, सेटअप से रिलेटेड, मशीनरी से रिलेटेड, मटेरियल हैंडलिंग और इंस्पेक्शन। तो इन्होंने ये नहीं बताया ओवरहेड कितना कितना है। ओवरहेड आपको निकालना ही पड़ता है इस क्वेश्चन में, पहले ओवरहेड निकलेगा, उसके बाद में कह रहे हैं फोर्टी, टेन, थर्टी और ट्वेंटी के रेशो में हम उसको बांट देंगे। तो बताइए ओवरहेड आ चुका है twenty eight, eighty seven, five hundred, इसको फोर्टी, टेन, थर्टी और ट्वेंटी के रेशो में बांट दो, तो इसका हमारे पास हो गया forty percent, eleven fifty five thousand, ten percent, two eight eight seven fifty, thirty percent, eight sixty six two fifty, twenty percent, five seventy seven five hundred. ये हमारे पास खर्चे आ गए और इन सब का टोटल है two eighty eight seventy five hundred. ठीक है जी। अब क्वेश्चन ने आगे बताया the following activity volumes are associated with the product line for the period as a whole, total activities for the period. Number of setup पूरे साल में A X, B X, C X के 350, 450, 740 रहे, टोटल 1540 हैं। तो नंबर ऑफ सेटअप किसके काम आएँगे? Number of setup setup related cost को बांटने के काम आएँगे। इसके बाद में number of movement of material दिया है, वो मटेरियल हैंडलिंग के काम आ जाएगा। नंबर ऑफ इंस्पेक्शन दिया है, वो इंस्पेक्शन के काम आ जाएँगे। अब कॉस्ट रिलेटिंग टू मशीन दी है, उसका कोई बेस नहीं दिया, तो कॉस्ट रिलेटिंग टू मशीन को हम लेबर आवर्स पे, मटेरियल कॉस्ट पे या मशीन आवर्स पे किस चीज पे बांटें? तो मशीन से रिलेटेड तो मशीन आवर्स है, तो हम इसे मशीन आवर्स के रेशो में बांट देंगे। मशीन आवर्स हमने निकाले भी थे 15,000, 18,750 और 62,500, टोटल 96,250 हमारे पास मशीन आवर्स थे। ठीक है, अब क्वेश्चन आगे कह रहा है calculate cost per unit of each product using conventional method, और क्लियर का है कॉस्ट पर यूनिट निकालनी है। अगर पर यूनिट कॉस्ट मांगी है कन्वेंशनल मेथड से तो टोटल निकालने की जरूरत नहीं है, सिर्फ पर यूनिट दिखाएँगे तो भी काम चलेगा। कन्वेंशनल यानी हमारा ट्रेडिशनल तरीका, तो कन्वेंशनल में बड़ा सिंपल है, मटेरियल 35, 25, 45 है, लेबर 20 रुपए, 18 रुपए और 30 रुपए है। ओवरहेड्स कितने होंगे? ओवरहेड 30 रुपीज पर मशीन आवर था, तो थर्टी से मल्टीप्लाई करो इसको दो को, तो ओवरहेड आ गए आपके इसके सिक्सटी, और ये हो गया फोर्टी फाइव, और ये हो गया आपका सेवेंटी फाइव रुपीज के ओवरहेड हो गए। बस जोड़ दो इन्हें, मटेरियल लेबर ओवरहेड तीनों आ गए, इन्हें जोड़ दो, ट्रेडिशनल मेथड से कॉस्ट पर यूनिट आपकी निकल जाएगी। तो ये हमारे पास मटेरियल ले लिया, लेबर ले लिया, ओवरहेड ले लिया, thirty five, twenty five, forty five, twenty, eighteen, thirty, sixty, forty five, seventy five, cost per unit निकल गया। अब दूसरी requirement, calculate cost per unit of each product using activity based costing. अब कॉस्ट पर यूनिट मांगा है, एक्टिविटी बेस्ड से मांगा है, आसान क्या रहेगा, पहले टोटल में निकाल दो। टोटल में निकालने के लिए क्यों कह रहा हूं, आराम से रेशो में सारे ओवरहेड बढ़ जाएंगे, आपकी टेंशन खत्म हो जाएगी, टाइम कम लगेगा, नंबर उतने ही मिलने हैं आपको। तो अब अगर एक्टिविटी बेस से बोला है तो simply number of unit mention कर दी हमने पहले, मटेरियल कॉस्ट पर यूनिट पता थी, लेबर कॉस्ट पर यूनिट पता थी, उसे नंबर ऑफ यूनिट से मल्टीप्लाई कर दिया। प्रोडक्शन ओवरहेड आया सबसे पहले सेटअप कॉस्ट। अब दो तरीके हैं, पहला तरीका, क्वेश्चन ने कॉस्ट ड्राइवर निकालने के लिए कहीं नहीं बोला आपको। पहला तरीका है कि आप जैसे सेटअप का खर्चा है eleven lakh fifty five thousand, इसको आप टोटल नंबर ऑफ सेटअप फिफ्टीन फोर्टी से डिवाइड करो, तो इलेवन फिफ्टी फाइव इसे डिवाइड करो फिफ्टीन फोर्टी से, और आपके पास सेवन फिफ्टी पर सेटअप कॉस्ट आ गई, पर सेटअप। पहले इसे निकालो। अब एबीसी में बांटना है इसको, तो सेवन फिफ्टी मल्टीप्लाई बाई थ्री फिफ्टी करोगे तो ए का खर्चा आ जाएगा, फोर फिफ्टी में मल्टीप्लाई करोगे तो बी का, और सी में एक्स में मल्टीप्लाई करोगे तो सी का खर्चा आ जाएगा सेवन फोर्टी में। तो पहले तो आप यहां पर ये मशीन आवर्स हम निकाल के दिखा चुके हैं, प्रोडक्शन ओवरहेड भी हम निकाल के दिखा चुके हैं। सबसे पहले चारों एक्टिविटी लिखी, उनके ओवरहेड लिख लिए कितने आ रहे हैं, कॉस्ट ड्राइवर का नाम, कॉस्ट ड्राइवर की वॉल्यूम, और यहां पे निकाल दिया सेवन फिफ्टी पर सेटअप। ऐसे ही बाकी सबका भी निकल जाएगा। अब इस सेवन फिफ्टी को मल्टीप्लाई करके दिखाओ पहले थ्री फिफ्टी में, फोर फिफ्टी में और सेवन फोर्टी में। तो यहां पर थ्री फिफ्टी, सेवन फिफ्टी और ये फोर फिफ्टी और सेवन फोर्टी मल्टीप्लाई करा, आ गया। दूसरा तरीका क्या है, आप इस कॉस्ट ड्राइवर स्टेटमेंट को बनाइए ही मत, जरूरत ही नहीं है, बड़ा सिंपल है। क्या करिए, इलेवन लाख फिफ्टी फाइव थाउजेंड को उठाइए और बताइए किस रेशो में बांट देंगे। इलेवन फिफ्टी फाइव को यहां पर लिखेंगे इलेवन फिफ्टी फाइव इन रेशो क्या रहेगा, three fifty, four fifty, seven forty, यही तो इनका रेशो है। सेटअप का जो रेशो है उस रेशो में खर्चे को बांट दीजिए। तो थ्री फिफ्टी, और आपका 450 और 740 के रेशो में बांट दीजिए। आपको ये सब दिखाना ही नहीं पड़ेगा, बार बार कैलकुलेट करके सीधे आ जाएगा। ऐसे ही मैं मशीन रिलेटेड कॉस्ट है तो 288 750 मशीन रिलेटेड कॉस्ट है, इसको मशीन आवर्स में बांटना है तो 288 750 को 15,000, 18,750 और 62,500 के रेशो में बांट दीजिए जो मशीन आवर्स है। इसी तरीके से मटेरियल हैंडलिंग को आप मूवमेंट्स के रेशो में और इंस्पेक्शन को नंबर ऑफ इंस्पेक्शन के रेशो में बांट सकते हैं। तो इसमें आपका टाइम कम लगेगा, आसानी से क्वेश्चन हो जाएगा, नंबर पूरे मिलने, नंबर की कोई दिक्कत नहीं है। फाइनल में इसके स्टडी मैट में आंसर ही ऐसा होते थे। आईसीएआई ने जो CA INTER में रखा, CA INTER में बच्चे को मानते हैं कि उसको मतलब सिर्फ एक वर्किंग नॉलेज होनी चाहिए, तो उसमें स्टेप बाय स्टेप करवाया। तो आईसीएआई के स्टडी मॉड्यूल में कई सारे क्वेश्चन तो ऐसे सॉल्व हैं कि पहले कॉस्ट ड्राइवर रेट निकाला फिर बांटा है, और कई सारे क्वेश्चन खुद सॉल्व किए हुए हैं आईसीएआई के स्टडी मैट ने रेशो में बांटकर। तो दोनों तरीके से अलाउड है। इवन जो एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग का सजेस्टेड आंसर आता है आईसीएआई का, उसमें भी रेशो में बटा हुआ होता है, तो आप सीधे रेशो में बांट सकते हैं, पूरे नंबर मिलेंगे, टाइम कम मिलेगा। लंबा प्रोसेस क्या है, पहले कॉस्ट ड्राइवर रेट निकालो फिर बांटो। कॉस्ट ड्राइवर रेट तब निकालो ना जब क्वेश्चन स्पेसिफिकली आपसे कहे कि कॉस्ट ड्राइवर रेट निकालने हैं, वरना क्यों दिमाग अपना टाइम खराब करना। ठीक है जी, आ जाइए। BBQ forty seven, BBQ forty seven study module का क्वेश्चन है, आरटीपी में भी दो बार आ चुका है, किसी भी दिन एग्जाम में आने वाला है, क्वेश्चन अच्छा है, आ जाइए पढ़ते हैं। Baby Soft is a global brand created by Bio Organic Limited. The company manufacture three range of beauty soaps, Baby Soft Gold, Baby Soft Pearl और बेबी सॉफ्ट डायमंड। तो इन्होंने गोल्ड, पर्ल, डायमंड तीन तरीके के अपने साबुन के, अ, प्रोडक्ट वैरायटी निकाली हुई है। The budgeted cost and production for the month of December 22 as given below. Baby Soft Gold, Pearl, Diamond, number of unit 4000, 3000 and 2000 है। ठीक है, रिसोर्सेज पर यूनिट कितनी लगने वाली हैं, तो इनमें essential oil, cocoa butter, filtered water, chemicals और डायरेक्ट लेबर लगने वाली है। तो essential oil Baby Soft Gold के अंदर बात करें <clears throat> तो पर यूनिट के बारे में बता रहे हैं, 60 एम एल लगेगा और 100 एम एल दो सौ रुपए का है, तो बड़ा सिंपल है, दो सौ रुपए का 100 एम एल है तो 60 एम एल कितने का होगा, एक सौ बीस रुपए का। अच्छा, तीन सौ रुपए का 100 एम एल है तो 55 एम एल कितने का होगा, 165 का आ जाएगा। और 300 का 100 एम एल है तो 65 कितना आएगा, 195 आ जाएगा। ठीक है, इसके बाद में यहाँ पर 200 का 100 ग्राम है तो 20 ग्राम कितने का आएगा, चालीस रुपए का।
ये यहाँ पर टू हंड्रेड रुपये का हंड्रेड ग्राम है तो ट्वेंटी ग्राम चालीस रुपये का, ये भी चालीस रुपये का, ठीक है जी। फिल्टर्ड वाटर पंद्रह रुपये का हंड्रेड एम एल है तो तीस एम एल आपका हो गया फोर्टी फाइव रुपीज का, पंद्रह रुपये नहीं पंद्रह फोर्टी फाइव का थोड़ी फोर पॉइंट फाइव का हो गया, fifteen by hundred multiply thirty, four point five का। अच्छा यहाँ पर भी फोर पॉइंट फाइव, यहाँ पर भी फोर पॉइंट फाइव, ठीक है जी। इसके बाद में केमिकल तीस रुपये का सौ ग्राम है तो दस ग्राम तीन रुपये का, पचास रुपये का सौ ग्राम है तो बारह ग्राम आपका हो गया छह रुपये का, और सिक्सटी रुपीज का सौ ग्राम है तो पंद्रह ग्राम हो गया आपका नौ रुपये का। तो इस तरीके से इनकी कॉस्ट निकल जाएगी। इसके बाद में इन्होंने बताया है कि डायरेक्ट लेबर थर्टी मिनट है, दस रुपये पर आवर का रेट है, तो भैया दस रुपये एक घंटे का रेट है तो तीन तीस मिनट का रेट पाँच रुपये हो गया, पाँच रुपये लेबर के लग गए। यहाँ पर दस रुपये पर आवर तो सिक्सटी मिनट, तो दस रुपये साठ मिनट के हैं तो फोर्टी मिनट के कितने होंगे, सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन, और यहाँ पर पूरे साठ मिनट लगेंगे तो दस रुपये पूरे लग जाएंगे, ठीक है जी। इस तरह से इन्होंने डेटा दे दिया जिससे बच्चे को थोड़ी सी वर्किंग ज्यादा करनी पड़े, that's it, और कुछ नहीं। इसके बाद में Bio Organic Limited followed an absorption costing system and absorb its production overhead to its product using direct labour hour rate which were budgeted one lakh ninety eight thousand. तो आपके one lakh ninety eight thousand के ओवरहेड हैं और डायरेक्ट लेबर आवर रेट पे आपको रिकवर करना है। क्वेश्चन ने कहा है prepare statement showing unit cost and total cost using the absorption costing method. तो पहले हम एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग मेथड से करेंगे। एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग मेथड के अंदर हमें लेबर आवर रेट अभी पता नहीं है कितना है, निकालना पड़ेगा। तो ओवरहेड कितने हैं, वन लाख नाइन्टी एट थाउजेंड, ठीक है। अब हमें देखने हैं लेबर आवर्स कितने हैं। तो देखिए four thousand unit thirty minute, two thousand hour हो गए, plus three thousand unit forty minute, three thousand into forty by sixty, two thousand हो गए, प्लस टू थाउजेंड यूनिट और हर यूनिट पे साठ मिनट यानी दो हजार, तीनों के दो दो हजार घंटे निकले तो सिक्स थाउजेंड आवर्स हो गए। तो one lakh ninety eight thousand divide by six thousand, rupees thirty three per labour hour का हमारा ओवरहेड का रिकवरी रेट आ गया। अब हमारे को अगर कॉस्ट पर यूनिट निकालनी है और टोटल कॉस्ट निकालनी है एब्जॉर्प्शन से, तो सबसे पहले आपको निकालनी पड़ेगी मटेरियल कॉस्ट कि भाई मटेरियल कॉस्ट हमारी कितनी आएगी। तो मटेरियल कॉस्ट हमारे पास बताना शुरू करिए, दो सौ रुपये का हंड्रेड एम एल है तो सिक्सटी एम एल एक सौ बीस रुपये का, प्लस टू हंड्रेड का हंड्रेड ग्राम है तो बीस ग्राम चालीस रुपये का, फिफ्टीन रुपीज का हंड्रेड एम एल है तो thirty M L four point five rupees का, थर्टी रुपीज का हंड्रेड ग्राम है तो दस ग्राम तीन रुपए का। ये मटेरियल कॉस्ट हो गई। लेबर कॉस्ट दस रुपए एक घंटे की तो तीस मिनट की पांच रुपए, और overhead thirty three rupees per labour hour है, आपके हैं आधा घंटा, तो आधे घंटे के हो गए सिक्सटीन पॉइंट फाइव। ये आपके पास आ गया one twenty plus forty plus four point five plus three plus five plus sixteen point five, one eighty nine rupees आपका बेबी सॉफ्ट गोल्ड का पर यूनिट खर्चा हो गया। उसे फोर थाउजेंड से मल्टीप्लाई करिए, आपके पास टोटल आ जाएगा। तो यहाँ पर हमारे पास सबसे पहले हमने यहाँ पर मटेरियल कॉस्ट निकाल के दिखाई है पूरी वन ट्वेंटी, इसके बाद में फोर्टी, फोर पॉइंट फाइव थ्री, भाई इतने रुपए लग गए। तो मटेरियल कितना कितना लगा है वो बता दिया। उसके बाद में हमने यहाँ पर लेबर का खर्चा और ओवरहेड का खर्चा दिखा दिया, तो वन एटी नाइन पर यूनिट हमारे पास गोल्ड का, ऐसी पर्ल और डायमंड का निकल जाएगा। तो एब्जॉर्प्शन से तो हमारे पास इसका आंसर आ गया। इसके बाद में क्वेश्चन हमसे कह रहा है now bio organic limited is considering adopting an activity based costing. अब ये एबीसी लगाना चाहते हैं। For this additional information regarding budgeted overhead are as given below. इन्होंने एक्टिविटी दे दी, fork lifting cost, supervising cost, utility, तीन एक्टिविटी हो गई, वन टू थ्री। अब इन तीनों एक्टिविटीज के अंदर हमारे पास डायरेक्ट लेबर आवर है सुपरवाइजिंग का, तो डायरेक्ट लेबर आवर्स हमारे पास हैं two thousand, two thousand, two thousand का रेशो में, ठीक है जी। तो ये हमारे पास two thousand is to two thousand is to two thousand, छह हजार घंटे टोटल है, मैंने रेशो भी लिख दिया। इसके बाद कह रहे हैं number of machine operation per unit of production are five five six, gold, pearl और डायमंड के लिए फाइव फाइव सिक्स, तो चार हजार यूनिट पांच ऑपरेशन, ये हो गए पहले वाले के बीस हजार, दूसरे वाले के फाइव ऑपरेशन थ्री थाउजेंड यूनिट पंद्रह हजार हो गए, और तीसरे वाले के सिक्स और टू थाउजेंड यूनिट तो ट्वेल्व थाउजेंड हो गए। तो मशीन ऑपरेशन आ गए ट्वेंटी थाउजेंड, फिफ्टीन थाउजेंड और ट्वेल्व थाउजेंड। इसके बाद में अब वेट और चाहिए मटेरियल का, तो जब मटेरियल का वेट चाहिए, क्वेश्चन ने यहां पर आपको मटेरियल के वेट में ये चार चीजें मटेरियल है हमारे पास, इन चारों चीजों में ये तो ग्राम में है दो चीज, इसके बाद ये दोनों चीज एमएल में है, तो एमएल वाले को वेट में यानी ग्राम में कैसे कन्वर्ट करें, अगर ग्राम में कन्वर्ट करना चाहें तो उसके लिए क्वेश्चन ने यहां पर एक बात बताई है आपको, कहा consider Mass of 1 litre of essential oil and filtered water equivalent to 0.8 and 1 kg respectively. तो कह रहे हैं कि आपको एक लीटर एसेंशियल ऑयल को 0.8 किलोग्राम के बराबर मानना है, एक लीटर यानी 1000 ml। तो 1000 ml essential oil को 0.8 किलोग्राम यानी 800 ग्राम के बराबर मानना है, और फिल्टर्ड वाटर को 1 केजी यानी 1000 ग्राम के बराबर मानना है। तो 1000 ml essential oil 800 ग्राम या फिर 1 ml 0.8 ग्राम के बराबर हो गया, तो 1 ml 0.8 के बराबर हो गया। और जो दूसरा है आपके पास फिल्टर वाटर, वो 1000 ml 1000 ग्राम के बराबर है, यानी एक ml और एक ग्राम एक बराबर है। तो यहाँ पर जब वेट की बात निकल कर आएगी तो जो एसेंशियल ऑयल है वो हर एक ml 0.8 ग्राम के बराबर है, और जो फिल्टर्ड वाटर है वो एक ml एक ग्राम के बराबर है। ठीक है, अब अगर हम वेट देखें तो ये 60 ml का मल्टीप्लाई बाई 0.8, 48 ग्राम हो गया ये। बाकी सब ठीक है, ये 30 ml 30 ग्राम के बराबर ही होगा, तो चेंज करने की जरूरत ही नहीं है। लेकिन जो हमारे पास एसेंशियल ऑयल है वो ग्राम में कन्वर्ट हमें करना पड़ेगा। 48 ग्राम, 55 मल्टीप्लाई बाई 0.8, 44 ग्राम, और ये 65 मल्टीप्लाई 0.8, 52 ग्राम निकल कर आ गया। अब टोटल वेट की अगर बात की जाए तो 48, 20, 30 और 10, 48, 20, 30 और 10, टोटल 108 ग्राम इसका है एक यूनिट का। इसके बाद में यहाँ पर दूसरे वाले का, अ, 44, 20, 30 और 12, इसका है 106 ग्राम पर यूनिट, और इसका है आपका 52, 20, 30 एंड 15, 117 ग्राम एक यूनिट का। 4000 यूनिट हैं, यहाँ पर 3000 यूनिट हैं और यहाँ पर 2000 यूनिट हैं। तो अगर मैं ग्राम्स में ही निकालूं, ग्राम्स में ही, तो 108 मल्टीप्लाई बाई 4000, 4,32,000 ग्राम। आप इसको 432 किलोग्राम भी लिख सकते हैं कि 432 किलोग्राम हो गया। 106 मल्टीप्लाई बाई 3000, 3,18,000 ग्राम, या आप कर सकते हैं 318 किलोग्राम। भाई 1000 से डिवाइड कर दो, किलोग्राम में आ जाएगा। एंड 117 मल्टीप्लाई बाई 2000, 234,000 ग्राम या फिर 234 किलोग्राम। तो अब ये वेट का रेशो आ गया, ये आपका लेबर का रेशो आ गया और ये आपका मशीन ऑपरेशन का रेशो आ गया। अब आप इन खर्चों को इन रेशो में बांट देंगे तो आपका काम खत्म हो जाएगा और कॉस्ट निकल कर आ जाएगी एक्टिविटी बेस्ड के बेसिस पर। तो दूसरी रिक्वायरमेंट है prepare statement showing product cost of each product using ABC. तो एबीसी में बांटना है जी, तो मटेरियल कॉस्ट तो हम निकाल ही चुके हैं वर्किंग नोट में 167, 215 और 248। तो यहाँ पर नंबर ऑफ यूनिट मेंशन कर दी हमने एबीसी से। इसको अगर आप टोटल में बनाएंगे, टोटल में तो आसानी रहेगी। टोटल में क्या करना है, direct material at the rate of 167.5, 215.5 and 248.5 per unit लिखिए, आ जाएगा। लेबर आपके पास five rupees, six point six seven, ten rupees per unit आ जाएगा। उसके बाद में जब प्रोडक्शन ओवरहेड की बात आएगी तो जो आपकी फोर्क लिफ्टिंग कॉस्ट है 58,000, वो किस रेशो में बटेगी? Fork lifting cost 58,000 in 432, 318, 432, 318, 234, in 432, 318 and 234 के रेशो में इस खर्चे को बांट दीजिए। सुपरवाइजिंग कॉस्ट को किस रेशो में बांटिए? 2000, 2000, 2000 के रेशो में, और यूटिलिटीज को 20, 15 और 12 के रेशो में बांट दीजिए। टोटल कॉस्ट निकल कर आ जाएगी। जब टोटल कॉस्ट आ जाए उसे नंबर ऑफ यूनिट से डिवाइड कर देना, कॉस्ट पर यूनिट निकल कर आपके पास आ जाएगी। क्वेश्चन खत्म। तो एक अच्छा क्वेश्चन है, इसमें मटेरियल को कैसे कन्वर्ट किया है, लेबर को कैसे कन-, निकालना है, मटेरियल के ग्राम्स कैसे निकालने हैं, बढ़िया क्वेश्चन था। दो बार आरटीपी में आए और स्टडी मॉड्यूल का अच्छा और फेमस क्वेश्चन है। ठीक है जी, यहां तक आप लोग को अगर कोई डाउट है, कोई आपको बात लग रही है तो बता सकते हैं जी। मैंने चैट ऑन कर दिए। फिर हमारे पास बस अब ये सेम टू सेम सारे क्वेश्चन चलते रहेंगे। हमारे पास चार क्वेश्चन और हैं इसके अलग-अलग सब स्टडी मॉड्यूल के। क्वेश्चन हमने इसलिए रखे हुए हैं इसके अंदर इतने सारे, है तो एक ही टाइप का क्वेश्चन देखा जाए तो, लेकिन हमने अलग-अलग टाइप के जो भी इसके क्वेश्चन है सारे इसमें रख लिए हैं, क्योंकि 10 नंबर का सीधा क्वेश्चन आता है, बहुत आसान जी। किसी का कोई पॉइंट है तो बता सकते हैं। राघव कह रहे हैं कि सर एक बार यूनिट कॉस्ट में कैसे निकालना है वो और बता दो। अच्छा, और ओके, हाँ जी, बच्चे कह रहे हैं कि सर ये वाला थोड़ा सा क्वेश्चन, अ, टाइट लगा है, ये क्वेश्चन है थोड़ा सा टाइट, कोई बात नहीं। हाँ, बच्चा कह रहे हैं कि सर यूनिट में और बता दो, यूनिट में कैसे निकालना है। बहुत ही सिंपल है। अगर आपको यूनिट पे जाना है, यूनिट पर, कॉस्ट पर यूनिट पर, तो आपको इनके पहले कॉस्ट ड्राइवर से रेट निकालने पड़ेंगे। तो 58,000, 432, 318 और 234, 984, 58,000 डिवाइड बाई 984। आपको पहले इसका रिकवरी रेट निकालना पड़ेगा। 58,000 में दिखा देता हूँ, कॉस्ट ड्राइवर निकाल के दिखाना पड़ेगा यहाँ पर।
Cost driver rate 58,000 divide by nine lakh eighty four thousand, point zero six पर ग्राम आ गया पहले वाले का रेट। सुपरवाइजिंग को सिक्स थाउजेंड आवर से डिवाइड किया, दस रुपए पर आवर। यूटिलिटी को फोर्टी सेवन थाउजेंड जो हमारे मशीन ऑपरेशन है उनसे डिवाइड किया वन पॉइंट सेवन। यानी कि यहाँ पर हम रेशो में बांटने की बात नहीं कर रहे, बल्कि इनका टोटल कर रहे हैं। ट्वेंटी फिफ्टीन ट्वेल्व, ये आपके पास हो गया फोर्टी सेवन थाउजेंड, ये आपके पास हो गए सिक्स थाउजेंड लेबर आवर्स, और ये आपके पास हो गया nine lakh eighty four thousand gram. तो आपके पास टोटल वॉल्यूम आ गई। अब आपको क्या करना है, कॉस्ट ड्राइवर की कॉस्ट लिखनी है कि हमारी कॉस्ट fifty eight nine lakh eighty four grams के लिए, सिक्सटी थाउजेंड का खर्चा सुपरवाइजिंग का, सिक्स थाउजेंड लेबर आवर्स के लिए, eighty thousand utilities, forty seven thousand machine operation के लिए। तो आपके पास point zero six, ten rupees और वन पॉइंट सेवन पर मशीन ऑपरेशन, ये आपके पास आ गए रिकवरी रेट। बस अब इस रिकवरी रेट से पर यूनिट में क्या करना है, जैसे फोर्क लिफ्टिंग कॉस्ट है तो बताइए एक जो बेबी से सॉफ्ट गोल्ड है उसमें वेट कितना है। तो बेबी सॉफ्ट गोल्ड के अंदर जो हमारा वेट निकल कर आया था वो निकल कर आया था वन जीरो एट ग्राम। यहां पर हमने लिखा भी था वन जीरो एट, इसमें आया था वन जीरो सिक्स, इसमें आया था वन हंड्रेड सेवनटीन। तो वन जीरो एट ग्राम आपके पास वेट निकल कर आया है और रिकवरी रेट है पॉइंट जीरो सिक्स पर ग्राम। तो one zero eight point zero six आपका रेट, इसका वन जीरो सिक्स और इसका one one seven multiply by six six gram आ जाएगा। सुपरवाइजिंग कॉस्ट आपके पास दस रुपए पर लेबर आ रही है, तो यहां पर तीस मिनट की कितनी होगी, पांच रुपए, फोर्टी मिनट की सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन और एक घंटे की दस रुपए आ जाएगी। और यूटिलिटीज वन पॉइंट सेवन पर मशीन ऑपरेशन है, आपके ऑपरेशन दिए हुए हैं पर यूनिट फाइव फाइव सिक्स, तो एक ऑपरेशन के वन पॉइंट सेवन है, तो पांच ऑपरेशन के, पांच ऑपरेशन के और छह ऑपरेशन के कितने होंगे, ऐसे निकाल लीजिए। पर मैं आपको बताऊं ये तरीका लंबा रहता है, अगर आप रेशो में बांटेंगे तो आसान रहेगा। जब आप घर पे बैठ के क्वेश्चन को करेंगे रेशो में बांट के देखिएगा वीडियो के साथ, बहुत आसानी से बन जाएगा, बहुत सिंपल हो जाता है, वो वर्किंग बहुत कम होती है उसके अंदर। ओके जी, इसके बाद हमारे पास अब है बी बी क्यू फोर्टी एट। तो एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग के जितने भी क्वेश्चन थे ना, ये जो हमने तीनों क्वेश्चन करे हैं, इन क्वेश्चन के बाद अब एबीसी में कुछ बचता नहीं है, पर कहीं कहीं कुछ कुछ छोटी छोटी सी एडजस्टमेंट हैं जो एग्जाम में पूछी जाती हैं, वो हमने अगले क्वेश्चंस में कवर किए हैं। देखिएगा, Asian manufacturing company had decided to increase the size of store. It wants the information about the probability of the individual product line lemon, grapes, papaya. इनके पास तीन तरीके के प्रोडक्ट आ गए। It provide the following data for 2023 for each product line. ये एग्जाम में दो बार आ चुका है क्वेश्चन। रिवेन्यू दे दिया आपको, सीओजीएस दे दिया आपको, दोनों चीजें दी हुई हैं। इसके बाद में ये कुछ अलग डिटेल दी है। कॉस्ट ऑफ बॉटल रिटर्न 1200 है, Number of purchase order, number of delivery, hours of self stocking, item sold, ये हमारे पास अदर डिटेल आ गई। Asian manufacturing company also provides the following information for the year 23। Activity इन्होंने बताई हमारे पास है, एक तो बोतल रिटर्न, दूसरी ordering, तीसरी डिलीवरी, चौथी सेल्फ स्टॉकिंग, पांचवी कस्टमर और पांचवी कस्टमर सपोर्ट। पांच एक्टिविटी हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच। बोतल रिटर्न के आगे लिखा है returning of empty bottle to stores, खर्चा बारह सौ रुपए है। ये direct tracing to product line है, यानी ये किस प्रोडक्ट से रिलेटेड है सीधे आप देख सकते हो। तो बोतल रिटर्न का खर्चा लेमन के ऊपर है, तो बोतल रिटर्न का खर्चा लेमन में आ जाएगा, बाकी दोनों में तो जीरो जीरो है, ठीक है जी। इसके बाद में कह रहे हैं ordering का खर्चा प्लेसिंग ऑफ ऑर्डर परचेज से रिलेटेड है, 15,600 है, टोटल 156 परचेज ऑर्डर हैं, तो एक ऑर्डर पर सौ रुपये हो गया, सौ रुपये पर ऑर्डर। अब हमारे पास यहां पर ऑर्डर कितने हैं, लेमन पर 36, यहाँ 84, यहाँ 36, तो ये 3600 हो जाएगा, ये 8400, ये 3600 खर्चा, सौ रुपये पर ऑर्डर का खर्चा है हमारा। इसके बाद डिलीवरी का खर्चा 25,200 है, 315 डिलीवरी है, तो 25,200 डिवाइड बाई 315 डिलीवरी, 80 रुपीज पर डिलीवरी हो गया। अब इसकी डिलीवरी कितनी है, 30 मल्टीप्लाई बाई 80 रुपीज, 2400 हो गया। इसकी डिलीवरी है 219, तो ये हो गया 17,520, और इसकी डिलीवरी है 66, तो 66 मल्टीप्लाई बाई 80, ये हो गया 5280। ओके, फिर कह रहे हैं सेल्फ स्टॉकिंग 17,280 का खर्चा है 864 आवर्स के लिए, तो एक घंटे का कितना हो गया, 17,280 डिवाइड बाई 864, एक घंटे का 20 रुपये हो गया। अब यहां पर आवर्स दिए गए हैं, 54 multiply by 20 rupees, 540 multiply by 20 rupees and 270 multiply by 20 rupees. फिर कह रहे हैं कस्टमर सपोर्ट 30,720 है, 1,53,600 आइटम सोल्ड पर, तो एक आइटम सोल्ड पर कितना खर्चा हो गया, ये हो गया 20 पैसे पर यूनिट। तो इसकी 12,600 यूनिट बिकी है, मल्टीप्लाई 20 पैसे, 1,10,400 मल्टीप्लाई 20 पैसे, 30,600 मल्टीप्लाई बाई 20 पैसे, यानी यहां पर टोटल कॉस्ट दे दी गई है और फिर कॉस्ट ड्राइवर की वॉल्यूम भी दे दी गई है। बस हमें कॉस्ट ड्राइवर रेट निकालना था और इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, निकल कर आ जाएगा कि भाई कितना प्रॉफिट कितना लॉस है। अब रिक्वायरमेंट क्या है क्वेश्चन की वो देखते हैं। Asian manufacturing company currently allocate store support cost, all cost other than COGS। तो COGS के अलावा हमारी कॉस्ट कितनी है, रिवेन्यू और COGS तो यहां दिया हुआ है, उसके अलावा के सारे खर्चे यहां दिए हुए हैं, इन्हें जोड़ लीजिए, 1200, 15, 600, 25, 200, 17, 280, एटी, थर्टी सेवन ट्वेंटी, ये हमारे पास हो गए नाइन्टी थाउजेंड। तो इसका मतलब सी ओ जी एस के अलावा नाइन्टी थाउजेंड रुपीज हमारा खर्चा है। अच्छा जी, कह रहे हैं कि to the product line on the basis of C O G S of each product line. कह रहे हैं कि अभी जो हम एलोकेट करते हैं स्टोर सपोर्ट कॉस्ट को, वो हम सी ओ जी एस के बेसिस पर ही कर रहे हैं, यानी जिसका जितना सी ओ जी एस है वो उतना खर्चा बियर करेगा। Calculate operating income and operating income as a percentage of revenue. तो आपको ऑपरेटिंग प्रॉफिट बताना है और परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट सेल से लिंक करके भी बताना है। तो यहां पर हमारे पास रिवेन्यू लिख लीजिए सबसे पहले, ये दिया हुआ है, कॉपी पेस्ट मार दिया। इसमें से सी ओ जी एस माइनस कर दीजिए, 60, 150 और 90। अब जो सपोर्ट का खर्चा 90,000 है वो इस सी ओ जी एस के रेशो में ही बटेगा, यानी ये 90,000, 60, 150 और 90 के रेशो में बांट दीजिए। तो यहां पर रिवेन्यू लिया, सी ओ जी एस माइनस किया, फिर स्टोर सपोर्ट कॉस्ट 90,000 को six is to fifteen is to nine इसी रेशो में बांट दिया, आपके पास ऑपरेटिंग प्रॉफिट आ गया। इस ऑपरेटिंग प्रॉफिट को सेल से अगर परसेंटेज निकालोगे तो परसेंटेज निकलकर आपके पास आ जाएगी। लास्ट में टोटल का कॉलम भी दिया है जिसकी जरूरत नहीं थी, क्वेश्चन ने टोटल नहीं पूछा था आपसे। ओके, तो टोटल नहीं बनाएंगे तो भी चलेगा। अब इसके बाद में क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट नंबर 2, तो पहले तो सी ओ जी एस के बेसिस पे बांट दिया, अब एक्टिविटी के बेसिस पे बंटवाएगा। If Asian manufacturing company allocate store support cost, हम फिर से अब सपोर्ट कॉस्ट को बांटना चाहते हैं, all cost other than COGS, ये तो हमें पता चल गया सीओजीएस के अलावा वाले जो 90,000 है उसकी बात कर रहे हो, to the product line on the basis of ABC, activity based system पे आप बांटना चाहते हैं तो ऑपरेटिंग इनकम और ऑपरेटिंग इनकम की परसेंटेज बता दीजिए। तो भैया एबीसी बेसिस पर अगर बांटना है तो रिवेन्यू में से सीओजीएस माइनस होगा, ये रहा सीओजीएस। अब स्टोर सपोर्ट कॉस्ट में 5 एक्टिविटी हैं, 1 2 3 4 5। अब हर एक्टिविटी के हिसाब से माइनस होगा, जैसे कि बोतल रिटर्न सीधा का सीधा लेमन पे माइनस हो जाएगा, तो बोतल रिटर्न लेमन पे माइनस हो गया। इसके बाद में जो ordering का खर्चा है वो ordering का खर्चा 100 रुपीज पर ऑर्डर आ गया है, तो 100 रुपीज पर ऑर्डर से हमारे पास यहां पर 36 ऑर्डर 100 रुपीज 3600, 8400, 3600, तो 3600, 8400, 3600। टोटल का कॉलम आप बनाओ मत बनाओ कोई फर्क नहीं पड़ता। इसके बाद में डिलीवरी 80 रुपीज पर डिलीवरी थी, तो 30 मल्टीप्लाई बाई 80, 2400, 219 मल्टीप्लाई बाई 80, 17520 और 66 मल्टीप्लाई बाई 80, 5280। ये हमारे पास 24, 17 520, 5280 आ गया। इसके बाद में सेल्फ स्टॉकिंग वो हमारे पास आ गया था 20 रुपीज पर आवर, तो 54 आवर्स इंटू 20, 540 इंटू 20, 270 मल्टीप्लाई बाई 20। और उसके बाद में हमारे पास आ गया था कस्टमर सपोर्ट 20 पैसे पर यूनिट, तो 12,600 यूनिट मल्टीप्लाई 20 पैसे, मल्टीप्लाई 20 पैसे, मल्टीप्लाई 20 पैसे, ये सारे खर्चे हमने अलग-अलग माइनस किए, हमारे पास आ गया ऑपरेटिंग प्रॉफिट। इस प्रॉफिट को रिवेन्यू से डिवाइड कर दीजिए, परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट निकल कर आ जाएगा। क्वेश्चन खत्म। क्वेश्चन ने कहा है इसके बाद में एक कंपैरिजन स्टेटमेंट और दिखा दीजिए। कंपैरिजन में कुछ नहीं करना होता, ऑपरेटिंग प्रॉफिट की परसेंटेज पूछी थी इन्होंने, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट की परसेंटेज 1.7, 7.17, 3.3 थी नॉर्मल तरीके से, और एक्टिविटीज से 10.78, 6.6 और 8.75 है। तो यहाँ पर ट्रेडिशनल और एबीसी में कितने परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट आ रहा है वो दिखा देंगे। ओके, इसके बाद में हमारे पास एक क्वेश्चन है बीबीक्यू 49। ये बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन है और आप ये मानकर चलिए ये 5 मार्क्स में एक बार आ चुका है, दोबारा से भी कभी आएगा तो 5 मार्क्स में आएगा। इसके अंदर बात बहुत छोटी सी पूछी गई है। M S T limited has allocated collected, M S T limited has collected the following data for its two activities. It calculate activity cost rate based on cost driver capacity. दो एक्टिविटीज की बात कर रहे हैं, एक्टिविटी है पावर और क्वालिटी इंस्पेक्शन। कॉस्ट ड्राइवर है किलोवाट आवर और नंबर ऑफ इंस्पेक्शन। कैपेसिटी है 50,000 और 10,000 और कॉस्ट है 2 लाख और 3 lakh. Okay, the company make 3 product M S T, ये 3 प्रोडक्ट बना रहे हैं। The following consumption of cost driver reported. M S T ने कितने किलोवाट आवर्स यूज किए हैं और कितनी क्वालिटी इंस्पेक्शन हुआ है वो दोनों बता दिया। सबसे पहले क्वेश्चन ने कहा है compute the cost allocate to each product from each activity. तो हर प्रोडक्ट पे कितना खर्चा आएगा वो बताना है। अब जरा देखिए, 2 लाख का खर्चा 50,000 किलोवाट आवर्स पर और 3 लाख का खर्चा 10,000 इंस्पेक्शन पर, तो ये हो गया रुपीज 4 पर किलोवाट आवर और ये निकल कर आ गया रुपीज 3 पर इंस्पेक्शन। ठीक है जी, अब 4 रुपए पर किलोवाट आवर का रिकवरी रेट है और 3 रुपए पर इंस्पेक्शन का रेट है, तो ये हो गया 40, 80, 60 और ये हो गया 10,500, 7,500 और 9,000। तो क्वेश्चन की पहली रिक्वायरमेंट है compute cost allocate to each product from each activity. तो एम एस टी पावर का खर्चा आ गया 40 80 60, 40 80 60 और इंस्पेक्शन का आ गया 10 500 75 9000।
ये तीस रुपए पर इंस्पेक्शन है, तीस रुपए, तीस रुपए, तीस, one lakh five thousand, seventy five thousand और नाइन्टी थाउजेंड, ठीक है, one lakh five thousand, seventy five और नाइन्टी थाउजेंड, इतना खर्चा बढ़ गया। तो इसका खर्चा बटा है वन एटी पावर का और इंस्पेक्शन का टू सेवेंटी। क्वेश्चन ने कह दिया अब ये बताओ अनयूज्ड कैपेसिटी कितनी है, अनयूज्ड कैपेसिटी तो बताइए टोटल खर्चा था दो लाख रुपए, दो लाख रुपए में से वन एटी तो रिकवर हो गया, बचा हुआ बीस हजार रिकवर नहीं हो पाया, यही है अनयूज्ड कैपेसिटी कॉस्ट। तो अनयूज्ड कैपेसिटी कॉस्ट या अंडर रिकवरी एक ही बात है, तो ये बेसिकली अंडर रिकवरी है, अंडर रिकवरी। इसके बाद में हमारे पास दूसरे का खर्चा था थ्री लाख, रिकवर हुआ है टू सेवेंटी, तो इसका आ गया थर्टी थाउजेंड अंडर रिकवरी। तो यहाँ पर आपके पास अनयूज्ड कैपेसिटी कॉस्ट इसकी ट्वेंटी थाउजेंड, इसकी थर्टी, टू लाख में से वन एट्टी रिकवर हो गए, बाकी ट्वेंटी अंडर रिकवरी, थ्री लाख में से टू सेवेंटी आ गए, थर्टी थाउजेंड अंडर रिकवरी। इसके बाद का है कि कुछ फैक्टर बताओ जो मैनेजमेंट को कैपेसिटी लेवल निकालते हुए ध्यान में रखने चाहिए, उसके कुछ थेरिकल, थेरेटिकल पॉइंट दिए हुए हैं। इसके बाद में हमारे पास है बीबीक्यू फिफ्टी, ये भी एग्जाम में आ चुका है दो बार। Okay, Alpha Limited has decided to analyse the profitability of its five new customers. इनके पास पांच कस्टमर्स हैं। Okay, it buys bottle water at rupees ninety per case and sale to retail customer at one zero eight per case. ये नब्बे रुपए में बोतल खरीदते हैं और वन जीरो एट में बेचते हैं। The data pertaining to five customers are as given below. Cases sold A B C D E, number of unit दे दी कितनी बिकी है, four six eight zero, nineteen six double eight, one thirty six eight hundred, seven one five five zero और eight seven seven five. List price एक सौ आठ रुपए है। एक्चुअल सेलिंग प्राइस इसका एक सौ आठ का एक सौ आठ है, इसका एक सौ आठ का एक सौ वन जीरो सिक्स पॉइंट टू है, तो वन रुपये एट्टी पैसे की डिस्काउंट मिल गई पर यूनिट। इसका वन जीरो एट का नाइन्टी नाइन है, यानी नौ रुपये पर यूनिट की डिस्काउंट। इसका वन जीरो एट का वन जीरो फोर पॉइंट फोर है, यानी थ्री पॉइंट सिक्स पर यूनिट की डिस्काउंट। और इसका वन जीरो एट का सामान नाइन्टी सेवन पॉइंट टू पर है, तो इसको डिस्काउंट हो गई टेन पॉइंट एट पर यूनिट की। ठीक है, तो एक्चुअल सेल प्राइस दे दी कि कितने कितने, तो जो डिफरेंस है वो बेसिकली डिस्काउंट मिल रही है सामने वाले को। इसके बाद में फिर डेटा दिया है, number of purchase order, number of customer visit, delivery, travel time, इस तरीके से। कह रहे हैं its five activities are their cost driver. पांच एक्टिविटी हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, और उनके कॉस्ट ड्राइवर बता दिए खुद ही कि भाई कॉस्ट ड्राइवर रेट कितना है। कह रहे हैं हम खुद ही रेट निकाल कर बता रहे हैं सेवन फिफ्टी पर परचेज ऑर्डर है। अब भैया सेवन फिफ्टी पर परचेज ऑर्डर है तो यहां पर परचेज ऑर्डर दिए गए हैं, आप इसको 750 मल्टीप्लाई बाई 15 मल्टीप्लाई 25 30 25 30 लेंगे तो इनका खर्चा निकल जाएगा आपके पास। फिर कह रहे हैं कि कस्टमर विजिट 600 पर कस्टमर विजिट है, यहाँ पर कस्टमर विजिट दी गई है, इसको एट द रेट ऑफ 600 कर सकते हैं। इसकी दो विजिट हैं तो बारह सौ रुपये, तीन विजिट हैं अट्ठारह सौ, छह विजिट हैं थर्टी सिक्स हंड्रेड। इसके बाद में कह रहे हैं डिलीवरी 5.75 पर डिलीवरी किलोमीटर ट्रेवल। यहां पर बच्चा मिस्टेक कर जाता है क्योंकि वो फ्लो में चल रहा होता है। यहां पर देखिए क्या इन्होंने केस कर रखा है, नंबर ऑफ डिलीवरी दी है और किलोमीटर ट्रेवल पर डिलीवरी दिया है, तो कितनी डिलीवरी है 10, उसमें कितने किलोमीटर चले हो 20, इसका मतलब आपके पास टोटल 200 किलोमीटर ट्रेवल किया है। तो यहां पर 30 डिलीवरी है 6 किलोमीटर की, तो 180 किलोमीटर का ट्रेवल है। यहां पर 60 डिलीवरी है 5 किलोमीटर की, तो 300 किलोमीटर का ट्रेवल है। यहां पर 40 डिलीवरी 10 किलोमीटर की, तो 400 किलोमीटर का ट्रेवल। और यहां पर 30 डिलीवरी, सॉरी 20 डिलीवरी 30 किलोमीटर की, तो 600 किलोमीटर का ट्रेवल है। तो यहां पर बच्चा यहां मिस्टेक कर सकता है। क्वेश्चन ने लिखा है 5.75 पर डिलीवरी किलोमीटर, एक किलोमीटर के लिए बोल रहे हैं 5.75, तो यहां पर 5.75 पर किलोमीटर आ गया, जितने किलोमीटर चले हो मल्टीप्लाई करते जाओ। इसके बाद में प्रोडक्ट हैंडलिंग 3.75 पर केस सोल्ड है, तो यहां पर केस सोल्ड आपको दिए गए हैं, 3.75 पर यूनिट का आपका खर्चा है, मल्टीप्लाई करिए आपके पास प्रोडक्ट हैंडलिंग कॉस्ट आ जाएगी। फिर कहा है एक्सपीडिएट डिलीवरी 2250 पर डिलीवरी, तो यहां पर कोई डिलीवरी नहीं, यहां नहीं, यहां नहीं, यहां नहीं, यहां पर एक डिलीवरी है, तो एक डिलीवरी के 2250 आपके खर्च होते हैं। तो आपके पास इस तरीके से प्रॉफिट निकल जाएगा। क्वेश्चन कह रहे हैं compute the customer level operating income of each of 5 retail customer now being examine A B C D E, comment on the result. तो सबसे पहले आप केसेस सोल्ड लिख लेंगे, आपका जो एक्चुअल सेल प्राइस है उससे मल्टीप्लाई कर दीजिए। नब्बे रुपए आपकी बोतल खरीदने की कॉस्ट है, वो नब्बे रुपए पर यूनिट माइनस करिए। उसके बाद में यहां से purchase order, customer visit, kilometre पे खर्चा, एक्सपीडिएट डिलीवरी और केस सोल्ड पर जो जो खर्चा है वो माइनस करते जाइए। अब जरा देखिए, सबसे पहले नंबर ऑफ यूनिट्स लिखनी, रिवेन्यू का लिस्ट प्राइस 108 लिखा है, फिर डिस्काउंट माइनस की है, फिर नेट ऑफ डिस्काउंट आ गया। आप सीधे नेट ऑफ डिस्काउंट से शुरू कर सकते हैं कि भाई 4680 यूनिट है, 108 की बेची है। इसके बाद में 19688 यूनिट है, 106.2 की बेची है, ये 99 की, ये 104.4 की, ये 97.2 की। तो इसमें डिस्काउंट दिखाने की आपको जरूरत नहीं है, सीधे sale price net of discount से स्टार्ट कर सकते हैं। उसके बाद में नब्बे रुपए पर यूनिट की बोतल की कॉस्ट है, वो माइनस करिए। फिर आपके पास आ गया ग्रॉस प्रॉफिट। अब ग्रॉस प्रॉफिट के बाद में आपको सारे एक्टिविटीज के खर्चे माइनस करने, यहां पर ही माइनस करके दिखा सकते हैं, हमने इसके लिए अलग से वर्किंग नोट दिखा दिया है। तो वर्किंग नोट में ऑर्डर टेकिंग 750 पर ऑर्डर से, निकाल दिया। कस्टमर विजिट 600 पर विजिट है, निकाल दिया। इसके बाद में किलोमीटर ट्रेवल है तो किलोमीटर ट्रेवल्ड पहले कैलकुलेट किया, फिर 5.75 से मल्टीप्लाई कर दिया। प्रोडक्ट हैंडलिंग 3.75 पर यूनिट है और इसके बाद में एक एक्सपीडेड डिलीवरी जो इसका था, इन्हें जोड़ा कितने खर्चे आ रहे हैं और ये खर्चे उठाकर यहाँ पर माइनस कर दिए, आपके पास प्रॉफिट निकल कर आ गया। ठीक है जी। अब प्रॉफिट निकल कर आने के बाद में क्वेश्चन ने कहा है एग्जाम में ये सेम डिट्टो क्वेश्चन आ रहा है, एग्जामिनर ने कहा है कि कमेंट और बताओ। तो इसमें देखने वाली बात क्या है कमेंट में, देखिए आपके पास 274 सबसे कम प्रॉफिट है, 739 सबसे ज्यादा प्रॉफिट है। अगर हम 739 की बात करें तो 739 डी का प्रॉफिट है, इसका प्रॉफिट हाईएस्ट है और ई का प्रॉफिट लोएस्ट है। ओके, अब डी का हाईएस्ट प्रॉफिट है जबकि डी से ज्यादा यूनिट तो सी ने खरीदी है। डी ने खरीदी है 71,550 यूनिट, लेकिन सी ने खरीदी है 136,800 यूनिट। तो सी का प्रॉफिट ज्यादा होना चाहिए था, डी का क्यों ज्यादा है, ये कमेंट में लिखेंगे हम सबसे पहले। तो यहां पर कस्टमर डी सबसे ज्यादा प्रॉफिट दे रहा है जबकि सी उससे ज्यादा सामान खरीदता है, तो फिर आखिर सी का प्रॉफिट कम क्यों है? तो उसका प्रॉफिट कम होने का कारण है, एक तो आपने इसे 3.6 रुपीज की डिस्काउंट दी है और इसे 9 रुपए की, तो एक तो सी को आपने डिस्काउंट ज्यादा दी है, दूसरा उसके जो ये वाले खर्चे हैं ये ज्यादा आ रहे होंगे, तो हमारे पास आपने एक तो डिस्काउंट दी है और इसे डिस्काउंट कम दिए, दूसरा कस्टमर सी के जो अदर एक्सपेंसेस हैं वो ज्यादा आ रहे होंगे। ठीक है, इसके बाद में दूसरा हमें बताना है किसने सबसे कम प्रॉफिट कमाया, तो किसने सबसे ज्यादा कमाया और किसने कम वो बताना है। तो ई सबसे कम प्रॉफिटेबल है, ये देखिए ई सबसे कम प्रॉफिटेबल है जबकि ई से कम यूनिट ए खरीद रहा है, एक ही यूनिट तो ई से भी कम है, तो भाई ई के पास में प्रॉफिट सबसे कम है जबकि प्रॉफिट तो ए का कम होना चाहिए। और अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ए का प्रॉफिट तो अच्छा खासा है 53,000, ये दो सौ चौहत्तर रुपए कमा कर दे रहा है, जबकि ए खरीद बहुत कम रहा है ई के मुकाबले। तो ई का प्रॉफिट क्यों कम है? क्योंकि उसे डिस्काउंट आपने बहुत ज्यादा दी हुई है, दस रुपए अस्सी पैसे की डिस्काउंट दी है, जबकि ए को आपने एक ही रुपए की डिस्काउंट नहीं दी। तो यहां पर बताएंगे कि ई कम कमा रहा है ए से क्योंकि उसे डिस्काउंट ज्यादा दी गई है। इसके बाद में क्वेश्चन ने सेकंड पॉइंट में कहा है कि आपको क्या इंसाइट नजर आता है, तो इंसाइट हमें बताना है लिस्ट प्राइस और एक्चुअल सेल प्राइस को देखते हुए। तो यहां पर क्वेश्चन में हमारे पास लिस्ट प्राइस और एक्चुअल सेल प्राइस का अगर हम कंपैरिजन करेंगे तो हमारे पास यहाँ जीरो डिस्काउंट, यहाँ 1.8 की डिस्काउंट, यहाँ पर आपके पास नौ रुपए की डिस्काउंट, यहाँ पर 3.6 की डिस्काउंट और यहाँ पर 10.8 की डिस्काउंट थी। ठीक है, अब आप ये देखिए सबसे ज्यादा यूनिट कौन खरीद रहा है, सी।
One lakh thirty six thousand eight hundred, उसे नौ रुपए की डिस्काउंट मिली है। सी के बाद में दूसरे नंबर पे है डी, डी खरीद रहा है सेवेंटी वन फाइव फिफ्टी, उसे थ्री पॉइंट सिक्स की डिस्काउंट मिली है। डी के बाद में आ रहा है आपके पास बी, बी को वन पॉइंट एट की डिस्काउंट मिली है। बी के बाद में आ रहा है ए, ए को कोई डिस्काउंट नहीं मिली। उसके बाद में ई सबसे कम क्वांटिटी, सॉरी बी के बाद में आ रहा है ई और ई के बाद में आ रहा है ए, ए को कोई डिस्काउंट नहीं मिली। अब मुझे बताइए, सी सबसे ज्यादा यूनिट खरीद रहा था नौ रुपए पर यूनिट के डिस्काउंट, डी उससे कम थ्री पॉइंट सिक्स की डिस्काउंट, बी उससे कम वन पॉइंट एट के डिस्काउंट। तो आप यूनिट कम खरीद रहे हो तो डिस्काउंट भी कम होती जा रही है। लेकिन अगर ध्यान से देखें तो ई को दस रुपए अस्सी पैसे की डिस्काउंट दी है, जबकि वो सी, डी और बी से कम क्वांटिटी खरीद रहा है, तो उसे इतनी हैवी डिस्काउंट क्यों दी जा रही है, ये क्वेश्चन पूछा जाना चाहिए। तो हम अपनी रिपोर्टिंग में दिखाएँगे कि भैया ई को बहुत ज्यादा हैवी डिस्काउंट दी जा रही है, तो ई को ये जो डिस्काउंट दी जा रही है इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो ई के इस डिस्काउंट को एक्सप्लोर करना जरूरी है। ओके, इसके बाद में हमारे पास बीबीक्यू 51, बच्चों ये लास्ट क्वेश्चन है और एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग का काम खत्म हो जाएगा। ये चैप्टर बहुत सिंपल है और पूरी तरीके से क्लैरिकल है, इसमें कैलकुलेशन करने में ही गलती हो सकती है। जो क्वेश्चन मैंने इसमें दिए हैं आपको आज, आपको क्लास के तुरंत बाद उन्हें सोल्व करना है। अगर आप क्लास के तुरंत बाद इनको सोल्व करेंगे, मैं आपको बता रहा हूं आपका एबीसी पूरा पूरा खत्म हो जाएगा साथ के साथ। Okay, last question study module का क्वेश्चन है, आरटीपी में आया हुआ है एक बार। हमारा अपना bank offers three product namely deposit, loan and credit card. ठीक है जी, deposit, loan, credit card. The bank has selected four activities for a detailed budgeting exercise following activity based costing method. The bank wants to know the product wise total cost per unit for the selected activities so that price may be fixed accordingly. तो हमारे पास बैंक के पास प्रोडक्ट क्या होते हैं? बैंक के पास प्रोडक्ट है कि कुछ डिपॉजिट हैं, कुछ लोन दे रखे हैं, कुछ क्रेडिट कार्ड दे रखे हैं। ये कह रहे हैं कि हम product wise total cost per unit जानना चाहते हैं कि हमारी डिपॉजिट की कॉस्ट कितनी आ रही है, लोन की कॉस्ट, क्रेडिट कार्ड की कॉस्ट, बेसिकली इनको प्रोसेस करने की, इनकी डॉक्यूमेंटेशन की कॉस्ट कितनी आ रही है, जिससे हम प्राइस फिक्स कर सकें। ठीक है जी। Following information is made available to formulate the budget. अब हमें बजट बनाना है। ओके, सबसे पहले, सबसे पहली एक्टिविटी है एटीएम सर्विस। एटीएम सर्विस में मशीन की मेंटेनेंस, रेंट और currency replacement cost four lakh, two lakh और वन लाख आती है। Estimation for the budget period. अब बजट पीरियड में क्या होने वाला है, जो मशीन की मेंटेनेंस है वो फिक्स रहेगी, कोई चेंज नहीं रहेगा, इसका मतलब ये फोर लाख ही रहेगी। ठीक है।
रेंट फुल्ली फिक्स है, कोई चेंज नहीं रहेगा तो वो 2 लाख ही रहेगा, ठीक है। Currency replacement cost expected to double during the budget period, तो अभी 1 लाख रुपए है, अब ये डबल हो जाएगा तो 2 लाख हो जाएगा, यानी अब आपका खर्चा जो पहले 7 लाख आ रहा था वो बजटेड पीरियड में 8 लाख रुपए आएगा। तो हमारे पास एटीएम सर्विस का खर्चा 8 लाख होने वाला है। ओके, इसके बाद में क्वेश्चन कह रहा है कंप्यूटर प्रोसेसिंग, 5 लाख रुपए का हमारा खर्चा है। Half of this amount is fix and no change is expected, तो इसका आधा 2.5 लाख रुपए तो फिक्स है। लो जी, 2.5 लाख रुपए फिक्स है, ऐसे का ऐसे ही आ जाएगा। द वेरिएबल पोर्शन, बचे हुए 2.5 लाख रुपए वेरिएबल है। Variable portion is expected to increase to 3 time, तो 3 गुना हो जाएगा, तो 2.5 लाख रुपए तीन गुना, तीन गुना हो जाएँगे, यानी कि 7.5 लाख हो जाएँगे। ये इसका मतलब खर्चा हमारे पास होने वाला है 10 लाख रुपए। तो 2.5 लाख फिक्स हैं, वो फिक्स रहेंगे, बचे हुए 2.5 लाख 3 गुना हो जाएँगे 7.5। ये हमारे पास खर्चा आ गया 10 लाख रुपए। दूसरा, ओके, इसके बाद में कह रहे हैं इशूइंग स्टेटमेंट, यानी जो हम बैंक स्टेटमेंट वगैरह इशू करते हैं उसके बारे में। Presently 3 lakh statements are made in the budget period, 5 lakh statement are expected. अभी 3 लाख प्रिंट आउट निकलते हैं, कल को 5 लाख प्रिंट आउट निकलेंगे, इस तरह से। For every increase of 1 lakh statement, 1 lakh rupees is budgeted increase. तो अभी हमारा खर्चा 18 लाख है, 3 लाख स्टेटमेंट है, अब 3 से बढ़कर 5 लाख हो जाएँगे, यानी 2 लाख स्टेटमेंट बढ़ने वाले हैं। कह रहे हैं हर 1 लाख स्टेटमेंट बढ़ने पर 1 लाख का खर्चा बढ़ाओ, तो हमारे स्टेटमेंट कितने बढ़ रहे हैं, 2 लाख, तो खर्चा भी कितना बढ़ेगा, 2 लाख। तो जो 18 लाख है वो अब इन फ्यूचर 20 लाख रुपए हो जाएगा, तो ये 20 लाख रुपए हो गया, ठीक है। इसके बाद लास्ट खर्चा है computer inquiry. <clears throat> Computer inquiry 2 lakh rupees का खर्चा है, estimated to increase by 80% during the budget period. सीधी सी बात, 80% बढ़ा दो तो 2 लाख का 80% इंक्रीज करो, 3.6 लाख हो गया ये, तो ये आ गया 3.6 लाख। तो हमारे पास 1 2 3 4 एक्टिविटीज हैं, चारों का हमने बजटेड खर्चा कितना है निकाल लिया, ठीक है। अब क्वेश्चन के अंदर देखिए, ATM service, this activity is driven by number of ATM transaction. Computer processing, this activity is driven by number of computer transaction. Issuing statement, this activity is driven by number of statement.
computer inquiries, this activity driven by telephone minute. तो इनके चारों के कॉस्ट ड्राइवर आ गए। एटीएम का नंबर ऑफ एटीएम ट्रांजैक्शन, दूसरे का कंप्यूटर ट्रांजैक्शन, तीसरे का नंबर ऑफ स्टेटमेंट और चौथे का टेलीफोन मिनट, वो यहाँ पर दिए गए हैं। Number of ATM transaction, computer processing, statement और टेलीफोन मिनट। तो हमारे डिपॉजिट्स के ऊपर, लोन के ऊपर, क्रेडिट कार्ड के ऊपर कितने कितने आने वाले हैं बता दिया। तो एटीएम की ट्रांजैक्शन डिपॉजिट की 150 और क्रेडिट कार्ड की 50,000 होंगी। तो इसके जो 8 लाख रुपए हैं वो one lakh fifty thousand is to fifty के रेशो में डिपॉजिट और क्रेडिट कार्ड में बढ़ जाने चाहिए। तो डिपॉजिट और क्रेडिट कार्ड में ये अपना डिस्ट्रीब्यूट हो गए। यहाँ पर हमने निकाल कर दिखा दिया है कि भाई ये टोटल हुआ 2 लाख और 8 लाख का खर्चा है 2 लाख ट्रांजैक्शन पर, हर ट्रांजैक्शन के 4 रुपए। इसकी ट्रांजैक्शन 150 है तो इसके 4 रुपए से 6 लाख हो गए, इसकी 50,000 है तो 4 रुपए से 2 लाख रुपए का इसका खर्चा आ गया। आप चाहो तो 8 लाख को 150 और 50 के रेशो में थ्री टू वन के रेशो में सीधे बांट दो तो 6 लाख और 2 लाख आ जाएगा। इसके बाद में दूसरा है कंप्यूटर प्रोसेसिंग। तो कंप्यूटर प्रोसेसिंग का खर्चा था 10 लाख, आप 10 लाख को सीधे fifteen is to two is to three में बांट दो, आपका आ जाएगा 7.5 लाख, 1 लाख और 1.5 लाख, या फिर इसका टोटल है 20 लाख। तो 10 लाख को डिवाइड करो 20 लाख से, 50 पैसे आ गया। अब 50 पैसे को मल्टीप्लाई करो 15 लाख, 2 लाख और 3 लाख से और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट कर दो। किसी भी तरीके से करिए, एक ही बात है। इसके बाद में नंबर ऑफ स्टेटमेंट हमारे पास आ गए 350, 50 और 1 लाख 5 लाख और 360, 180, 180, 7.2 लाख। इन रेशो में इन खर्चों को बांट दीजिए, आपके पास ये सारे के सारे बट गए, इनकी कॉस्ट निकल कर आपकी आ गई कि ये हमारी कॉस्ट है जी। तो डिपॉजिट, लोन और क्रेडिट कार्ड की टोटल कॉस्ट निकल कर आ गई। अब कितने डिपॉजिट्स हैं, कितने लोन हैं और कितने क्रेडिट कार्ड हैं, उसे डिवाइड कर दीजिए, पर यूनिट कॉस्ट निकल जाएगी। तो हमारे पास 58,600 डिपॉजिट्स हैं, 13,000 लोन्स हैं और 14,000 क्रेडिट कार्ड हैं। तो fifty six, fifty eight six hundred, thirteen thousand, fourteen thousand से डिवाइड करिए, बजटेड कॉस्ट पर यूनिट निकल कर आ गई। चैप्टर खत्म। ये था हमारे पास एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग। बहुत बढ़िया चैप्टर है, 10 मार्क्स में आता है। कितने बच्चों को पूरा मजा आ गया और ए टू जेड सारी चीजें क्लियर हो गई हैं? हाँ जी, कितने बच्चों को मजा आ गया कि हाँ भाई ए टू जेड सब कुछ क्लियर हो गया है पूरी तरीके से? इसी में से एक क्वेश्चन आएगा 10 नंबर का, अभी क्लास के बाद इसकी प्रैक्टिस कर लो, एकदम मजा आ जाएगा। दूसरी चीज, लिख के राइटिंग में प्रैक्टिस करना इस चैप्टर की, 10 नंबर बिल्कुल फिक्स हैं। अभी कोशिश करा था हमने पीछे, 10 नंबर उससे फिक्स हैं, 10 नंबर इससे बिल्कुल फिक्स हैं, इसको कोई नहीं हटा सकता, इसमें से आएगा ही आएगा।
ठीक है, अब इसमें कोई भी दिक्कत आपको अगर आती है एबीसी में तो वीडियो को पीछे करके आराम से देख लेना, कोई भी डाउट आ रहा है देख लेना, और दूसरा राइटिंग में करने की प्रैक्टिस करना, इसमें मजा आ जाएगा। दस नंबर पूरी तरीके से आपकी पॉकेट में आने ही आने। इसी के साथ हमारे को आ, वीडियो को लाइक कर दीजिए। एबीसी पूरा खत्म हो गया। अच्छा, कितने बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने एबीसी, हाँ जी, ऐसे कितने बच्चे हैं जिन्हें एबीसी पहले समझ में नहीं आया था और आज क्लियर हो गया उनको? एक बच्चा कह रहा है सर स्टोर सपोर्ट कॉस्ट को हम ओवरहेड लिख सकते हैं, तो कोई जरूरत ही नहीं है लिखने की, जो नाम लिखा है वो लिखा रहने दीजिए। सर सब अच्छा था, एक बार 47 दोबारा से कर दिए, बेटा वो वीडियो पीछे करके दोबारा से देख लेना, आप आ जाएगा समझ में। कॉस्ट ड्राइवर कब निकालते हैं और कब रेशो में बांटते हैं, बड़ा सिंपल सा है। अगर आप पर यूनिट कॉस्ट निकालोगे, per unit per unit calculation करोगे तो कॉस्ट ड्राइवर रेट निकालना पड़ेगा। और अगर आप टोटल का स्टेटमेंट बनाओगे, टोटल कि भाई टोटल ए का खर्चा इतना, बी का इतना, सी का इतना, तो टोटल में बनाओगे तो रेशो में ही काम हो जाएगा, फिर आपको कॉस्ट ड्राइवर की जरूरत नहीं है। टोटल में निकाल लो, लास्ट में नंबर ऑफ यूनिट से डिवाइड करके पर यूनिट बता दो, आपको इसमें हेल्प मिलेगी, आसानी मिलेगी, जल्दी होगा। रवि कह रहे हैं सर पहली बार पूरा क्लियर हो गया एकदम, full amazing sir. Sir नवंबर 22 में आपका बूस्टर देखा था तब भी समझ आ गया था, आज तो सोने पे सुहागा हो गया, बहुत ही बढ़िया। अब नेक्स्ट चैप्टर आज नहीं करेंगे, उसका रीजन ये है कि इस चैप्टर के आपको राइटिंग में करने जरूरी है। इस चैप्टर के राइटिंग में करो आप लोग क्वेश्चन, अच्छा चैप्टर है, दस नंबर पॉकेट में आ जाएँगे। नेक्स्ट चैप्टर हमारा कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग होगा, जो नए सिलेबस में हट भी रहा है, ओल्ड सिलेबस में था सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग, अब नए सिलेबस में चला जाएगा, यानी नवंबर 23 में लास्ट टाइम होगा जब कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग आएगा। तो जब लास्ट अटेम्प्ट होता है किसी चैप्टर का तो आईसीएआई उसका बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन देता है, उसके बारे में ज्यादा दिमाग नहीं लगाता, जो चैप्टर हटने वाला है उस पर मेहनत नहीं करता। तो कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग का क्वेश्चन अगर नवंबर 23 में आया तो जो बूस्टर बैच में हमारे नोट्स हैं उनके अंदर से ही आएगा और बहुत सिंपल आएगा। कल हम लोग करेंगे कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग। आ, मेरे को कितने भी काम पड़ रहे हैं, मैं कितना भी उलझ रहा हूं, लेकिन मैं आपको बता दूं मैं डेली यहां पर आ रहा हूं। आप एक बार देखिए, आज फिफ्थ लेक्चर है, अभी तक कोई भी एक भी दिन की कोई छुट्टी है, लाइट भी चली गई तो टाइम आगे बढ़ा दिए हैं, कुछ भी मैनेज किया, कोई भी काम कर रहा हूं मैं आ रहा हूं डेली यहां पर। तो मैं डेली आ रहा हूं तो आप लोग भी डेली कंसिस्टेंसी के साथ आ सकते हैं। हम लोग एक बार पूरा खत्म कर देंगे, उसके बाद तुम अपने मौज करो, हम अपनी मौज करेंगे, कोई दिक्कत ही नहीं है। इस चैप्टर में इन क्वेश्चन के अलावा कोई क्वेश्चन, ये यही सारे क्वेश्चन है घूम फिर के एबीसी में, और क्वेश्चन है ही नहीं उसके अंदर, कंसेप्ट ही जरा सा है बिल्कुल।
तो ये हमारे पास में बिल्कुल क्लियर है एकदम कि किस तरीके से चलेगा। कल हम लोग मिलेंगे आप लोगों से 5 पीएम। ओके जी, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों को भी बता दीजिए कि बूस्टर बैच जरूर देख लें, बहुत आसानी से सारे चैप्टर कवर हो जाएँगे। और टेलीग्राम चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो वो भी कर लीजिए। वीडियो को लाइक करें, पॉजिटिव कमेंट डालें और जो हमारे पास इसका टाइम स्टैंप डाल दीजिएगा, बच्चे बाद में टाइम स्टैंप डाल देते हैं सब वीडियो में, तो टाइम स्टैंप डाल दीजिएगा, बहुत ही हेल्पफुल रहता है बाकी बच्चों के लिए। ओके जी, सभी को टाटा बाय बाय।